Welcome to the show Kismat Aur Kundli. Programme Kismat Aur Kundli में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रोग्राम आपकी सेवा में हम लेकर के आते हैं हर सोमवार और हर सोमवार। और प्रोग्राम में पार्ट लेने के लिए आपको देना होगा हमें अपना date of birth, place of birth और टाइम ऑफ बर्थ, और आपके date, time and place of birth के ऊपर से आपकी जन्म कुंडली यहाँ पर निकाल करके जो भी आपके सवाल होंगे उसके हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। डिटेल्स में हमें जो चीज़ आपसे चाहिए वो है date of birth, place of birth और टाइम ऑफ बर्थ। ये तीन चीज़ मिल जाए ताकि आपकी कुंडली को यहाँ पर निकाल सके और उससे आपके सवालों के जवाब दे सके। मान लीजिए आपके पास अपना टाइम ऑफ बर्थ नहीं है तो डेट ऑफ बर्थ के ऊपर से कुछ प्रश्न है, कुछ सवाल है कि जिनके जवाब दिए जा सकते हैं, कुछ ऐसे हैं कि जिनके जवाब नहीं दिए जा सकते। तो मेक श्योर करिएगा कि डेट, टाइम एंड प्लेस तीनों ही हो, तभी जाकर के पूरी कुंडली बनेगी, वरना कुंडली का एक हिस्सा हमारे पास होगा। जब कॉल करें टेलीविज़न का वॉल्यूम बिल्कुल बंद रखिए ताकि आपकी हमारी बात आसानी से हो सके। टेलीविज़न का वॉल्यूम अगर आपका हाई हुआ तो हम आपसे बात नहीं कर पाएंगे तब तक कि जब तक टेलीविज़न का वॉल्यूम बंद नहीं होता। तो प्लीज़ मेक श्योर करिएगा कि टीवी का वॉल्यूम बिल्कुल ही बंद हो। और जिनके बारे में जानना है उन्हीं की बर्थ डिटेल्स देनी होगी आपने, किसी की डिटेल से किसी के बारे में हम कोई चीज़ नहीं बता पाएंगे, ये बात खास ख्याल रहे। एक कुंडली से दूसरे व्यक्ति का देखना ठीक नहीं होगा, तो जिनके बारे में जानना है उन्हीं की बर्थ डिटेल्स आपको हमें देनी होगी। तो करते हैं आज के प्रोग्राम की शुरुआत। लास्ट वीक जो है हम एक्लिप्स के ऊपर बात कर रहे थे। एक्लिप्स हुआ था बाईस तारीख को, तो हमने एक्लिप्स के ऊपर थोड़ी बात लास्ट वीक करी थी। हमें उसी को आज कंटिन्यू रखना है और बाकी साइंस को फिनिश करना है। सो इक्कीस जुलाई तक, बाईस जुलाई तक की ये प्रेडिक्शन होगी। हम एक्लिप्स के ऊपर अक्सर प्रोग्राम करते हैं और जब भी प्रोग्राम होता है तो अक्सर एक्लिप्स को कवर करते हैं। तो इस एक्लिप्स को भी हम सोच रहे थे कवर करें। तो ये एक्लिप्स हुआ है कैंसर में। कैंसर में ये हुआ सोलर एक्लिप्स और इसका क्या प्रभाव हर राशि के ऊपर पड़ेगा उसके ऊपर हम चर्चा कर रहे थे। हमने स्कॉर्पियो तक कवर कर लिया था, स्कॉर्पियो तक फिनिश किया था। अब सैजिटेरियस से लेकर के हमें पाइसिस तक कवर करना है। तो आज पहले वो फिनिश करते हैं फटाफट और उसके बाद कॉल्स लेना शुरू करेंगे, क्योंकि लास्ट प्रोग्राम में जब हम एक्लिप्स कवर कर रहे थे हम एक भी कॉल नहीं ले पाए थे। सो आज हम पहले ये फिनिश करते हैं और फिर हम कॉल्स भी लेना शुरू कर देंगे। तो पहले जल्दी जल्दी फटाफट इसको फिनिश करते हैं। फटाफट का मतलब ये नहीं होगा कि हम सैजिटेरियस से लेकर पाइसिस तक उतना टाइम ना दे पाए जितना जितनी बाकी साइंस को, यानी कि एरीज से स्कॉर्पियो तक को जितना टाइम दिया था उतना हम इनको ना दे, ऐसा नहीं होगा। टाइम सबको इक्वल ही मिले, इसकी हमारी कोशिश होती है। और मैं मानता हूँ काफ़ी हद तक उसमें हम खरे उतरते हैं। सो सैजिटेरियस से हम शुरू करेंगे, उसके बाद कॉलों का सिलसिला और उसके बाद साथ साथ एक केस स्टडी भी हमें करना है। एक बहुत इंटरेस्टिंग कुंडली हमारे पास है जो हम आपको दिखाना चाहते हैं। बहुत अजीब प्लानिटरी प्लेसमेंट है उसमें, और क्या सिचुएशन से वो अपनी ज़िंदगी में गुजरे, उनके साथ क्या-क्या हुआ, उस पर हमारी चर्चा होगी। और एक वो कुंडली है और एक और कुंडली है जिसमें जो बहुत दुखी कहानी है उनकी, बड़े बड़े पेनफुल सिचुएशंस अपनी ज़िंदगी में वो गुजरी हैं, तो उनकी कुंडली को भी मैं चाहता हूँ आपको दिखाऊँ। तो पहले उनकी कुंडली देखेंगे एक्चुअली, और फिर एक, एक फ़नी कह लीजिए या, या ड्रामेटिक लाइफ, एक, एक हिंदी मूवी जैसी ऐसी भी एक कुंडली एक भाई साहब की है। मेरे, मेरे पास दोनों की परमिशन है कुंडली दिखाने के लिए, तो उन दोनों की कुंडलियाँ शायद दोनों की तो आज ना दिखा पाए, लेकिन पहले वो बहन जी जो, जो इस, इस अपनी ज़िंदगी में एक, एक बहुत ही दुखी सिचुएशन से गुजरी, तो हम प्लानिटरी एंगल से देखने की कोशिश करेंगे कि कौन सा प्लानट किधर पड़ा है और क्या हुआ और कितनी तकलीफ़ से हम अपनी ज़िंदगी में हम, हम छोटी बातों पे कंप्लेन करते हैं ना, ये हो गया वो हो गया। इनकी ज़िंदगी को अगर हम स्टडी करें ना, इनके साथ जो हुआ, तो अगर आप, मैं अपनी बात करूँ या इवन ज़्यादातर लोगों की बात करूँ, तो हम कंपेयर अगर करें तो हमें पता चलेगा कि यार हमें एक्चुअली कोई ऐसी तकलीफ़ ज़िंदगी में आई नहीं है। तो इन ये एक कुंडली और इतनी तकलीफ़ से गुजरने के बाद वो कहाँ पर पहुँचती है अपनी ज़िंदगी में, वो आ, देखने लायक है। आ, तो ये कुंडली मैं आपके साथ ख़ास शेयर करना चाहता हूँ। होपफुली आज मौका मिलेगा तो कर पाएंगे, मौका मिलेगा नहीं आज मौका ढूंढेंगे वो कुंडली कवर करने के लिए, वो ज़रूर कवर करेंगे। तो हम बात कर रहे थे स्टार साइन के ऊपर और एक्लिप्स के ऊपर कि क्या एक्लिप्स की असर सभी विविध स्टार साइनों पर पड़ेगी। तो हम स्टार साइंस की बात कर रहे हैं। ये जो हम प्रेडिक्शन अभी दे रहे हैं वो चंद्र कुंडली या लग्न कुंडली से नहीं है, ये स्टार साइन जो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के में जो स्टार साइन यूज़ किया जाता है उसके ऊपर बात हमारी हो रही है। सो ट्रॉपिकल ज़ोडिएक जिसको कहते हैं, सैजिटेरियस के ऊपर, सैजिटेरियस के लिए एक्लिप्स जो है, जो लास्ट वीक हुआ, वो एक्लिप्स हुआ है आठवें घर के अंदर। और आठवां घर देखिए, एक्लिप्स का इंट्रोडक्शन जो लास्ट टाइम दिया था वो भी देता चलो अगेन। एक्लिप्स ऐसा है कि जैसे एक्लिप्स की असर इंटेंस होती है लेकिन बहुत कम टाइम के लिए होती है, लेकिन उस कम टाइम के लिए आपका टोटल फोकस उस चीज़ के ऊपर चला जाता है। वो घर बड़ा एक्टिव होता है, उस वो घर शेक होता है बेसिकली जिस घर में आपका एक्लिप्स हो रहा है, वहाँ काफ़ी मूवमेंट आपको देखने मिलती है। ऐसे ही है कि आपके बॉडी पर कोई ज़रा सी सुई मार दे तो बॉडी का एरिया तो बहुत बड़ा होता है, लेकिन एक ज़रा सी सुई किसी ने चुभो दी तो आपका ध्यान उधर जाएगा। अब सुई मारने से कोई मर तो नहीं जाएगा अनलेस कि उसके ऊपर कोई ख़ास तरह का जहर लगाओ, बट वैसे कोई सुई आपको ज़रा सी चुभाए तो ऐसा तो है नहीं कि हम दुनिया से चल बसेंगे। लेकिन उस उस एक एक फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड के लिए वो जो दर्द होता है ना, जो सुई का, वो सारा हम सारा काम छोड़ करके कोई भी काम हम कर रहे हो, सारा ध्यान हमारा उधर चला जाएगा। हम सबसे अच्छी इंटरेस्टिंग मूवी देख रहे हो, सबसे फेवरेट मूवी देख रहे हो, अब हम, हम सबसे फेवरेट एक्टिविटी कर रहे हो, हम अपने सबसे फेवरेट इंसान के साथ बैठे हैं, तो हमें किसी चीज़ का होश नहीं होता ना। लेकिन उसी टाइम कोई आपको ज़रा सी सुई चुभो दे तो, तो आपका सारा ध्यान उधर चला जाएगा। आप एक सेकंड के लिए भूल जाओगे कि आप अपने फेवरेट हॉलीडे डेस्टिनेशन पे है, या या आप बीच पर एंजॉय कर रहे हैं, या आप अपने अजीज़ के साथ बैठे हैं, हर चीज़ आप भूल जाओगे और सारा ध्यान आपका उस क्षण के लिए, उस सेकंड के लिए, उस उस फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड के लिए वहाँ जाएगा। तो ये ज़रूर होता है, एक्लिप्स का यही काम है। तो अगेन एक्लिप्स सेजिटेरियस वालों के लिए आठवें घर में हो रहा है। तो कुंडली में बारह घर होते हैं, बारह घरों में से जो आठवां घर होता है, आठवां घर होता है हमारे छुपे हुए दुश्मनों का, उनका जो हमें पता नहीं होता कि ये हमें ये हमें अच्छे ये ये हमें पसंद नहीं करते, या या हमसे जेलस है, या हमारा अच्छा नहीं चाहते। तो ये वो जो देखो दो तरह के दुश्मन होते हैं ना, एक तो खुला होता है, आपको पता है कि यार उसको मैं नहीं पसंद, उसके साथ मेरी बनती नहीं, उसको उसको मेरी शक्ल नहीं पसंद, ये हमें पता होता है कई लोगों का ना कि भाई नहीं हम हमारी बनती, ठीक है, या वो खुले हमारे सामने आते हैं, तो वो छठा घर है। ओके, छठा घर एक्चुअली दुश्मन के बजाय कंपटीशन का है, लेकिन इन अ वे दुश्मनी कंपटीशन खुला जो है आपको पता है वो सब इधर आते हैं। लेकिन आठवां घर जो है ना कुंडली का, वो वो व्यक्ति है जिसको आपको पता ही नहीं, रहता उठता बैठता या रहते उठते बैठते आपके साथ है, और आपको अंदाज़ा ही नहीं होता कि वो आपसे एक्सट्रीमली जेलस है या आपका अच्छा नहीं चाहते, आपको ज़माने बाद पता चले या कोई इंसिडेंट ऐसा आ जाए। तो आठवां घर छुपा हुआ, कुंडली का सबसे अंधेरा घर जो है ना वो आठवां घर है। हम्म?
अगेन टेक्निकली बात करूँ तो और अंधेरा घर होगा, बट एनीवे ये आ, ये आठवां घर, तो जिसकी कुंडली में आठवां घर खुला होगा, ब्राइट होगा ना, उसके सामने राज की बातें बहुत खुलेगी, ये याद रखिएगा। वो राज की बात बहुत जानते होंगे अगर आठवां घर कुंडली का ब्राइट है तो, पावरफुल है तो। और आठवां घर अगर ख़राब है ना तो उसको उसके नज़दीकी लोग ही बहुत तंग करते हैं। उसको कभी कभार उसको पता भी नहीं होता कि मेरे साथ ये बुरा हो गया ना, उस वो मेरे इसी ने उस, मेरा बुरा किया, उसको पता ही नहीं होता कि उसका ये व्यक्ति उसका बुरा चाह रहा है। तो आठवां घर उसका माना जाता है। तो सेजिटेरियस वालों के लिए आठवें घर में ये एक्लिप्स हुआ, अभी जो लास्ट वीक हुआ। सो उसका क्या असर पड़ेगा? पहले तो एक्लिप्स जिस घर में होता है ना, वहाँ पर पहले अंधेरा होगा और उसके बाद उजाला होगा, वहाँ वो रोशनी चीज़ सामने आएगी, तो वहाँ मूवमेंट होगी। तो सेजिटेरियस वालों के लिए उन लोग, वो लोग जो आपके छुपे दुश्मन हैं, हिडन एनिमीज है, जो आ, वो वो ज़्यादा इस वक्त एक्टिव होंगे। फिर आठवां घर राज का और राजदारों का भी है, वो लोग जो आपकी सीक्रेट्स जानते हैं, तो ये आठवां घर है। तो याद रखिएगा, जितने लोगों को आप अपनी सीक्रेट्स बताते हैं ना, आप अपना आठवां घर उतना ही एक्सप्लॉइट कर रहे हैं खुद ही। तो अपनी बात अपने तक रखिए, सबको अपनी हर चीज़ बताने की ज़रूरत नहीं होती कभी, ठीक है। राजदार करीबी होते हैं, हम उनके साथ शेयर करते हैं, लेकिन हर एक को हर चीज़ बताने की कभी ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। तो जितना आप सब लोगों को बताओगे उतना, इसलिए संसारी लोग, हम जो मटेरियलिस्टिक लोग हैं, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फॉर एग्जांपल कोई साधु है, कोई संत है, कोई फ़कीर है, कोई स्पिरिचुअल इंसान है, उसके लिए आठवां घर इतना खुला है कि उसकी कोई सीक्रेट बात ही नहीं है। उसका जो है सब खुला है, सबको पता है उसके पास क्या है क्या नहीं, और हर चीज़ उसके पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है। लेकिन क्योंकि हम मटेरियलिस्टिक लोग हैं, हाँ, तो हमारे लिए आठवें घर को की एनर्जी को कंजर्व करना, उसको छुपाना बहुत इम्पॉर्टेंट है, उस, उसका ख्याल रखना बहुत इम्पॉर्टेंट है। हर एक को, जैसे हर एक को दिल नहीं दिया जाता, इसलिए तरह हर एक को अपना सीक्रेट भी नहीं बताया जा सकता, बल्कि इस ज़माने में तो बहुत इम्पॉर्टेंट है आठवां घर। बट एनीवे, फिर बात करेंगे इस पर कभी। तो ये आठवां घर सेजिटेरियस वालों के लिए एक्टिव होने के कारण छुपे दुश्मन इस वक्त जागेंगे, वहाँ आ, कोई मूवमेंट होगी, वो तंग करने की कोशिश कर सकते हैं, या आपके सामने खुल करके वो आ जाएंगे, यानी आपको अंदाज़ा नहीं था कि ये व्यक्ति आपका बुरा चाह रहा है, अब आपके सामने राज खुलेंगे जहाँ पर आपको पता चलेगा कि ओह ये व्यक्ति भी मेरे साथ ऐसा बुरा चाहता है। सो ये हो सकता है। तो ये सेजिटेरियस वालों के लिए होगा। फिर आठवां घर छोटे मोटे चोट के लिए भी हो सकता है, जो जिसके लिए शायद हम बहुत रिस्पॉन्सिबल ना हो, तो उसका भी ध्यान रखना होगा। गाड़ी ड्राइव करते वक्त भी आपने केयरफुल रहना है। छोटा मोटा चोट वोट लगने का योग, छोटा गाड़ी वाड़ी लगने का योग बन सकता है, उसका ध्यान रखना होगा। दूसरा, आठवें घर आ, आ, बनता है आ, हमारे सिक्स सेंस के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इस वक्त आपकी सिक्स सेंस भी सेजिटेरियस वालों के लिए की काफ़ी जाग सकती है, ऐसा लग रहा है। आठवें घर में ग्रहण होने के कारण एक ऐसी सिचुएशन से आप ज़िंदगी में अभी गुजरोगे कि जहाँ आपको लगेगा मैं किधर हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। इस तरह की स्थिति दे सकता है for for a little while, ये ये कुंडली ज़रूर कहती है। और आठवें घर में ये ग्रहण होने के कारण आपका आ, कोई आ, आपका खुद का भी कोई राज बाहर खुल सकता है, तो इसके लिए भी मेंटली प्रिपेयर। आपके सामने राज खुलेंगे या आपका राज बाहर खुलेगा, ये नज़र आता है। सो ये ज़रूर आपको कहीं ना कहीं एक एक कंफ्यूज कंफ्यूजन वाली स्थिति से गुजारेगा। आपको लगेगा मैं किधर हूँ, क्या कर रहा हूँ, मुझे क्या करना चाहिए। कोई इम्पोर्टेंट डिसीजन, कोई इम्पोर्टेंट मोड ऐसा आ जाएगा ना, आपको लगेगा यार ये करूँ या वो करूँ, इस तरह की चॉइसेस से आप गुजरोगे, ये नज़र आ रहा है। तो ये था सेजिटेरियस वालों का। अब बढ़ेंगे केप्रिकॉन की ओर। मुझे लगता है ब्रेक का भी समय हो रहा है शायद। ब्रेक ब्रेक ले रहे क्या? अच्छा अच्छा ब्रेक में टाइम है तो फोर्टी सेकेंड्स है हमारे पास, सो काफ़ी सारा टाइम ब्रेक में बाकी है। केप्रिकॉन वालों के लिए ये एक्लिप्स अभी हुआ है, वो है सेवेंथ हाउस में। ओके, तो सेवेंथ हाउस में ये एक्लिप्स हो रहा है और ये एक्लिप्स शादी के घर में हो रहा है। तो केप्रिकॉन वालों के लिए आ, क्या होगा क्या नहीं आ, आने वाले एक महीने के अंदर वो हम देखेंगे। एक्लिप्स की असर क्या पड़ने वाली है ये हम ज़रूर देखेंगे ब्रेक के बाद। फ़िलहाल हम बढ़ रहे हैं एक बहुत ही छोटे से ब्रेक की ओर, और ब्रेक से आते ही केप्रिकॉन के बारे में बात होगी और फिर एक्वेरियस और पाइसिस। हमारे पास तीन साइंस है, हम कोशिश करेंगे कि अगले सेगमेंट के अंदर तीनों साइंस कंप्लीट हो जाए, उसके बाद केस स्टडी और आपके कॉल्स लेने का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन पहले वो केस स्टडी देखेंगे जो मैं आज आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो फिलहाल ब्रेक की ओर बढ़ना होगा हमें। बिल्कुल हम ब्रेक की ओर बढ़ रहे हैं, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. Break से पहले हमारी बात हो रही थी केप्रिकॉन के ऊपर, हमने शुरू कर रहे थे और ब्रेक का समय हो गया था। आइए केप्रिकॉन को देखते हैं। सो केप्रिकॉन वो है जिनका जन्म हुआ है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से लेकर के twenty first of twenty second of December से ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी। सो डेट्स में आप मुझे मत पकड़िएगा, डेट्स थोड़ी थोड़ी आगे पीछे हो सकती है depending upon the year of birth. So जो कस्प वाले हो वो बेचारे स्ट्रगल करते हैं, जो बॉर्डर के ऊपर होते हैं ना वो स्ट्रगल करते हैं। जब दो कंट्रीज़, दो मुल्कों की जंग भी जब होती है, जो दो मुल्क बॉर्डर से कनेक्टेड हैं, तो जो बॉर्डर एरिया वाले हैं वो पहले तंग होते हैं। तो यही है, कस्प वाले जो एकदम दो साइन के बॉर्डर पे पैदा हुए हैं वो सबसे पहले तंग होते हैं। उनका समझ नहीं आता है कि कौन सा साइन लेना है, वो कैप्रिकॉन है या जैसे हमारे दोस्त है ट्वेंटी थर्ड नवंबर को पैदा हुए, twenty third November seventy eight, वो स्कॉर्पियो गिने अपने आप को या सेजिटेरियस, लेकिन जितना मैं उनको जानता हूँ मैं उनको हमेशा कहता हूँ आप सेजिटेरियस हो। सो वो ट्रेट्स आपको ज़्यादा मिलते हैं। सो जो कस्प पे पैदा होते हैं उनके साथ ऐसा बहुत होता है। तो यह है कैप्रिकॉन। कैप्रिकॉन लगने वालों के लिए सेवेंथ हाउस में टीम को कहेंगे कुंडली टीवी स्क्रीन पर अगर दिखा सके तो बहुत अच्छा है। सेवेंथ हाउस में ये ग्रहण हो रहा है, तो ग्रहण क्या करता है, जैसे आपको बताया उस घर के ऊपर जिस घर में ग्रहण होता है वहाँ आपका फोकस ज़्यादा जाता है। तो ये सातवां घर है, शादी का घर है, भले नंबर चार लिखा है लेकिन ये घर फिक्स्ड घर सातवां है। ओके, तो आज वो भी आपको एक बात बताता चलूँगा। सो सेवेंथ हाउस शादी का है, तो यहाँ पर आपको अपने पार्टनर के बारे में कोई बात पता चले या पार्टनर के बारे में कोई नई चीज़ डिस्कवर करो, हो सकता है अच्छी बुरी, ज़रूरी नहीं है कि हो सकता है कि आपके पार्टनर ने कभी आपको बता, बताया ना हो, आपके हस्बैंड ने कि वो, वो बड़ी अच्छी कुकिंग जानता है और ये सातवें घर में ग्रहण हुआ, आपको पता चला यार ये तो पका भी लेता है, मैं इसके लिए ज़िंदगी भर खाने बताने बनाती रही, ये तो खुद ही अच्छा बना लेता है, तो ये आपको शायद पता चल सकता है और फिर अब उसको पकाने की बारी आ सकती है। सो, कोई भी बात अच्छी या बुरी सामने वाले के बारे में पता चल सकती है। फिर कैप्रिकॉन वालों के लिए क्योंकि ये ग्रहण सेवेंथ हाउस में हो रहा है, आ, होता क्या है कि सेवेंथ हाउस है ना टेंथ से टेंथ पे है, सो इसके कारण जॉब के मामले में आ, भी चेंजेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस समय में। कामकाज के मामले में बदलाव होगा कैप्रिकॉन वालों के लिए। और नॉट ओनली that, ये ये जो पार्टनर के बारे में जो चीज़ कुछ डिस्कवर करने की बात है ना, वो ज़रूरी नहीं कि लाइफ पार्टनर हो, बिजनेस पार्टनर भी हो, तो उसके बारे में भी आपको कोई चीज़ पता चल सकती है, अच्छी या बुरी। नॉट ओनली दैट, ये समय में कैप्रिकॉन, क्योंकि सेवेंथ हाउस हम हैं खुद, फर्स्ट हाउस हम है, I am sorry, seventh house है पूरी दुनिया। तो ये ग्रहण क्योंकि यहाँ पर हो रहा है, थोड़े कैप्रिकॉन वाले इस वक्त आ, लोगों से, जनरल दुनिया से, अनजान लोगों से आ, कोई आ, डिस्कम्फर्ट फेस कर सकते हैं, तो इसलिए थोड़े फिलोसॉफिकल भी हो जाएंगे। ओह दुनिया ऐसी ही है, लोग ऐसे ही है, ऐसी बातें करना शुरू कर देंगे, ये याद रहे। सेवेंथ हाउस कुंडली का बहुत ही अजीब घर है। ये हम हैं, ये सारी दुनिया इसमें आ जाती है। जाने जानने वाले, अनजान, ये सब इधर आते हैं और इसमें से फिर हमें चुनना है। मतलब सेवेंथ हाउस शादी का भी घर है, सेवेंथ हाउस बिजनेस का भी घर है। बिजनेस पार्टनर आप पैदा हुए तब से बिजनेस पार्टनर थोड़ी है। आप जब पैदा हुए तो दो बिजनेस पार्टनर साथ पैदा होते हैं क्या? नहीं, आप पैदा हुए, कहाँ रहे, पले बड़े दुनिया में। हो सकता है कि कोई आपको, आप जब बड़े हो आपको कोई बंदा मिले, बंदी मिले जो कहाँ कहीं रहा पला बड़ा हो, और आप दोनों 25 साल 30 साल की उम्र में, 35 साल की उम्र में, 40 साल की उम्र में आप डिसाइड करते हो कि चलो हम एक बिज़नेस में साथ जाते हैं। कहाँ आप पैदा हुए, कहाँ वो पैदा हुआ, और आप दोनों बिज़नेस में गए। अब पूरी दुनिया में करोड़ों लोग हैं, आप कितने लोगों से मिले हो, फिर आपने उनमें से एक को चुना बिज़नेस करने के लिए या दो को चुना बिज़नेस करने के लिए। आप साथ पैदा नहीं हुए, आपने चुना कितने लोग हैं उसमें से। इसी तरह शादी, आप पुराना ज़माना तो डिफरेंट था, आपके ज़माने में कितने लोगों से आप मिलते हैं, कितने लड़के लड़कियां सब कितने मिलते हैं एक दूसरे से, तो उसमें से फिर आप एक को चुनते हैं। I mean in most cases एक को चुनते हैं, फिर कोई दो चार भी चुन लेता है। तो इन मोस्ट केसेस आप एक को चुनते हैं और उससे आप शादी करते हैं। अब जिससे आप शादी कर रहे हैं, शादी से छः महीना पहले, साल महीना साल पहले, दो साल पहले, पाँच साल पहले, वो बंदा या बंदी को आप जानते ही नहीं थे, आपकी ज़िंदगी में ही नहीं था आपके लिए। वो एक वो सामने से गुजरा या गुजर रही होती तो आपको पता भी नहीं चलता ये मेरी होने वाली बीवी या हस्बैंड है, आपको क्या पता, वो गुजरा, आप भी गुजरे, ना आपका उससे लेन देन ना उसका आपसे लेन देन। वो तो बाद में इंट्रोडक्शन हुआ और फिर आप कहीं मिले और फिर प्यार हुआ या फिर घर वालों ने तय किया, व्हाटएवर, और फिर शादी होती है। लेकिन बस उससे थोड़े टाइम पहले तो वो बिल्कुल अनजान था, जैसे आम दुनिया है वो ऐसा वो था या वो थी। तो सातवां घर कुंडली का बड़ा अजीब घर है, इसमें सब लोग आ जाते हैं। जिन जिन को आप फेस करते हैं ना, जिन जिन को आप मिलते हैं ना, वो सारा इधर आता है, याद रखिएगा। फिर उनमें से आप चुनते हैं शादी के लिए, पार्टनरशिप के लिए, किसी ये तो ये सातवां घर शादी और पार्टनरशिप का और कॉन्ट्रैक्ट का है। सारे कॉन्ट्रैक्ट्स, कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए वैसे ये, ये और ये तीनों घर आते हैं, थ्री सेवन एंड इलेवन। लेकिन ये लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट के लिए सातवां घर बहुत इंपॉर्टेंट। शादी एक तरह कॉन्ट्रैक्ट है, ओके, ये इमोशनल कॉन्ट्रैक्ट कह लीजिए, वैसे कागज़ों पे भी, भी तो होता है, लेकिन एक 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 इमोशनल बॉन्डिंग, ये सब कुछ, तो इसलिए सेवेंथ हाउस बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर आप दुनिया में से कोई व्यक्ति चुनते हैं। तो यहाँ पर सेवेंथ हाउस में क्योंकि ग्रहण हो रहा है, आपको शादी के रिलेटेड भी इम्पोर्टेंट फैसला करना पड़ सकता है। मतलब अगर आप कैप्रिकॉन वाले जो सिंगल है, पहले तो जो शादीशुदा है उनको अपने पार्टनर से रिलेटेड कोई राज की बात पता चलेगी, अच्छी या बुरी, ज़रूरी नहीं है कि बुरी हो। और वो कैप्रिकॉन वाले जो सिंगल है या रिलेशनशिप में है बेसिकली, तो उनका पता चलेगा कि यार शादी तक जाने वाली है बात या नहीं जाने वाली, शादी से रिलेटेड बात खुलेगी। या आप एंगेज्ड है, शादी होने वाली है, पता चला डेट कैंसिल, या तो ये तो वायरस चल रहा है तो इसलिए अभी बहुत सारी डेट कैंसिल हुई होगी regardless of star sign, but generally speaking date cancel हो सकती है या कोई माइंड चेंज कर सकता है, कुछ भी। तो शादी या माइंड चेंज अच्छे पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकता है, या तो तय कर चुके हैं शादी होने वाली है और उसने एंड मोमेंट में ना बोल दिया। दूसरा रिलेशनशिप कच्चा पक्का था, आपको लगा यार ये नहीं चलेगा, अचानक आपका बॉयफ्रेंड आपको प्रपोज कर दे, ये हो सकता है। सो, शादी से रिलेटेड चीज़ें खुलेगी, राज की बात सामने आएगी। राज खुलना कभी कभार इनिशियली पेनफुल होता है, लेकिन हमें उसको डाइजेस्ट करना सीखना होगा। एग्जाम्पल, किसी को डायबिटीज़ है, उसको पता ही नहीं कि डायबिटीज़ है, वो डॉक्टर के पास जाता है, जाती है, ब्लड टेस्ट होता है, डॉक्टर ने सिम्टम्स देखे, डॉक्टर को कहा यार शुगर चेक करानी चाहिए, चेक कराया शुगर हाई आया, पता चला डायबिटीज़ है। अब क्या हुआ, अब राज सामने खुला। तो ये राज खुलना बुरी बात है क्या? नहीं, वो तो डायबिटीज़ तो था ही था, आपको पता चला तो आप उसका कुछ कर पाओगे। तो कई बार राज खुलते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सेजिटेरियस वालों की बात हो रही थी, आठवां घर, आपको वो लोगों का पता चलेगा जिनको आपने एक्सपेक्ट ना किया हो कि आपका बुरा चाह, ये व्यक्ति मेरा बुरा चाहेगा, वो राज आपके सामने खुलेगा, आपको पता चलेगा हाँ ये मेरा बुरा चाह रहा है। तब दुख होता है जब हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अब कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे हम बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करते कि ये मेरा बुरा चाहेगा या चाहेगी, हमारा उसके साथ बहुत अच्छा रिलेशन है, बहुत प्यार है आपस में, और तब आप ये डिस्कवर करते हैं यार इसने मेरे साथ ऐसा बुरा किया। तो हमारे पास दो रास्ते हैं, या तो सर पकड़ के बैठ जाएं, पिटना शुरू कर दें, ये एक ऑप्शन है दुख के कारण। दूसरा ये है कि ज़्यादा रियलिस्टिक और प्रैक्टिकल अप्रोच कि भाई ओके हम दुखी हैं, उसने ऐसा किया, नो प्रॉब्लम, लेकिन अच्छा हुआ मेरे सामने राज खुला, वो तो जैसा था ही था, खाली नकाब ही उतरा है। पर्दे में रहने दो, पर्दा ना हटाओ, तो पर्दा ही हटाए, अंदर तो जो चीज़ है वही है। तो बात ये है। तो सेवेंथ हाउस में पार्टनर से रिलेटेड राज खुलने की जो बात हम आपको कर रहे थे, तो उसमें नेसेसरी नहीं है कि ये बुरा ही होगा, ये याद रखिएगा। हाँ, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं तो दो चार बार चेक करिएगा, बराबर सब कुछ टर्म्स एंड कंडीशन पढ़िएगा। काम से रिलेटेड कोई तकलीफ से इस वक्त टेम्प्रेरी गुजरना पड़े, आ, ये रहे, याद रहे। खास करके वो लोग आ, जो अपने काम में हो, नौकरी में होंगे तो आगे आएगा, लेकिन जो अपने काम में हो उनके लिए स्पेशली, बट जनरली स्पीकिंग ये कामकाज के मामले में थोड़ी तकलीफ दे हो सकता है।
दुनिया ऐसा लगेगा कि बहुत दुनिया ख़राब है, भाई दुनिया ऐसी है जैसी है, पूरी दुनिया को हम बदल नहीं सकते, रहने दो जैसे लोग हैं, आप अपने आप को बदलिए। सारी दुनिया अच्छी हो जाए ऐसा कभी होने वाला नहीं है। हम सब कहीं ना कहीं कॉन्शियसली सबकॉन्शियसली उस दौड़ में लगे हैं कि जहाँ पर हमें हो कि यार सभी हमारे साथ अच्छे हो जाएं, सब हमें प्यार करें, सबका। तो ऐसा करना है तो आइसक्रीम की वैन ले लीजिए, उसमें सब लोग आपको प्यार कर सकते हैं, या आप जलेबी वाले बन जाइए, सब लोग जलेबी लेने आएंगे सब, और फ्री में बांटिए तो सब आपको प्यार करेंगे। तो ये तो पॉसिबल नहीं है कि आइसक्रीम की वैन लेके आप सबको फ्री में आइसक्रीम बांटो और जलेबियाँ बांटो तो शायद आपको सब प्यार करेंगे। उसमें भी शुगर वाले लोग फिर भी प्यार नहीं करेंगे, देखो आ जाता है फ्री आइसक्रीम लेके रोज़, मुझे इतनी शुगर है, वो भी कंप्लेन करेंगे। तो शायद ये पॉसिबल नहीं है, आ, शायद नहीं, ये डेफिनेटली पॉसिबल नहीं है कि जहाँ पर आप सबको एक साथ खुश कर दो और सभी आपको प्यार करना लगे और सभी आपकी तारीफ़ करें, वाह वाह आप बड़े अच्छे हैं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। इस रेस में, उस दौर में मत पड़ो। पूरी दुनिया, पूरी ज़िंदगी में आपको लोग मिलेंगे ही मिलेंगे जो आपको बुरा भला बोलेंगे। आपने कुछ किया होगा तो तो बोलेंगे, कई लोग ऐसे भी होंगे जहां आपने कुछ नहीं किया फिर भी आपके सामने आपके बारे में बुरा भला बोल देंगे। तो ये सब के लिए हमें प्रिपेयर्ड रहना है, उसमें ज़्यादा अपना दिमाग और एनर्जी लगाने की ज़रूरत नहीं है, बात यह है। और सेवेंथ हाउस में ये ग्रहण होने के कारण हेल्थ के मामले कभी कोई प्रॉब्लम डॉक्टर से कंसल्ट करनी है, लेकिन प्राइवेट पार्ट से रिलेटेड कोई यूरिनरी प्रॉब्लम से गुजरना पड़ सकता है, डॉक्टर से कंसल्ट करना है। अब बढ़ते हैं एक्वेरियस के ऊपर। एक्वेरियस वालों के लिए ग्रहण हो रहा है छठे घर में। सो ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर से ट्वेंटी सेकेंड जनवरी के बीच आ, मैं समझता हूँ कि ये एक एक्वेरियस होंगे। ट्वेंटी सेकेंड जनवरी से ट्वेंटी सेकेंड फरवरी, माफ़ी चाहता हूँ, ये होंगे एक्वेरियस। और एक्वेरियस वालों के लिए ग्रहण हो रहा है छठे घर में, twenty second January to twenty first, twenty eight, twenty first, twenty second February. छठा घर काहे का है? छठा घर है हमारे ओपन एनिमीज का, खुले दुश्मनों का। तो आ, पहले भी आपको ये एग्जाम्पल दिया है, लेकिन सिंपल है इसलिए वही एग्जाम्पल रिपीट कर देता हूँ ताकि सब समझ जाए। तो छठा घर कंपटीशन का घर है, ज़रूरी नहीं है कि दुश्मन हो। आप दो कलीग्स हैं, आप एक कंपनी में एक ही पोजीशन पे काम करते हैं, आपके मैनेजर जा रहे हैं, आप दोनों असिस्टेंट मैनेजर हैं और दोनों को मैनेजर बनना है और दोनों उस पोजीशन के लिए कम्पीट कर रहे हैं।
तो इसका मतलब ये थोड़ी कि वो आपका दुश्मन है या आप उसके दुश्मन हैं। जो आप चाहते हैं वो वो चाहता है, आप दोनों को उस पोजीशन के लिए लड़ना है, तो वो लड़ाई अपने करियर से लिमिटेड, करियर तक महदूद है, वहाँ वहाँ तक उसका लिमिट है। लेकिन ये थोड़ी है कि आप इंटरव्यू में दोनों तलवार <laughs> लेकर जाएंगे और आपको ऊपर का मैनेजर बोलेगा कि चलो अब तलवारबाजी करो, जो जीत जाए वो मैनेजर बनेगा, ऐसा तो होता नहीं। वहाँ तो इसकी लड़ाई है, परफॉर्मेंस की लड़ाई है। तो बेसिकली वो कंपटीशन है। आपकी कपड़े की दुकान है, आपके नेक्स्ट डोर, आपके सामने वाले कपड़े की दुकान है, तो क्या करते हैं आप? आप कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आपके पास आए, आपका ज़्यादा बिके, आप अच्छा माल लाओ, अच्छे प्राइस पे बेचो, अपने अलग अलग तरीके आप अपनाएंगे कि आपकी सेल ज़्यादा हो। ऐसा थोड़ी होगा कि रोज़ बंदूक लेके सुबह बैठ गए कि बस आज तो सामने वाले को शूट ही कर देना है, एक कोई तरीका हुआ कोई? तो ये तो गुंडागर्दी है, ये बिज़नेस नहीं हुआ। ओके, सो कंपटीशन, तो छठा घर कंपटीशन का है, चाहे बिज़नेस में हो चाहे किसी भी फील्ड में, आप किसी चीज़ के लिए जब कम्पीट करते हैं ना, आपका कंपटीटर आपको पता है सामने वाला कि वो भी वही बिज़नेस कर रहा है, उसकी भी कपड़े की दुकान है, मेरी भी कपड़े की दुकान है, तो आपको उस फील्ड में उससे लड़ना है। अदरवाइज़ तो सुख दुख में साथ दो, पड़ोसी है, मिलो जुलो, वो अपनी जगह है, लेकिन धंधे में कंपटीशन हो सकता है हो। तो ये छठा घर है। फिर उसमें हर एक का तरीका डिफरेंट है। फॉर एग्जाम्पल, किसी की कुंडली में छठे घर में राहु है तो वो क्या सोचेगा, जन्म की बात कर रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, वो क्या सोचेगा पता है, मैं कैसे सामने वाले को, सामने वाले की जो कपड़े की दुकान है उसको कैसे गिराऊं, बस उसका यही होता है, उसको गिराना है, मुझे और कुछ नहीं करना, मुझे उसको गिराने का करना है, ये उसकी सोच होती है। छठे घर में राहु, वो सिर्फ जीतना जानता है और कुछ नहीं जानता। अब छठे घर में अगर जुपिटर है तो उस वो क्या करेगा, उसका अप्रोच डिफरेंट होगा। वो उस कपड़े वाले दुकान से मिलने जाएगा सामने वाले के, कि यार देखो तुम भी कपड़ा बेच रहे हो, मैं भी कपड़ा बेच रहा हूँ, हम दोनों है ना एक प्राइस तय कर लेते हैं, इस प्राइस से हमें नीचे नहीं जाना, कस्टमर जहाँ आए, लेकिन अगर हम दोनों ने कंपटीशन में एक दूसरे से लड़ना शुरू कर दिया तो कस्टमर का फ़ायदा होगा, हम तो गए काम से। तो चलो हम एक प्राइस सेट करते हैं कि इससे नीचे हम माल नहीं बेचेंगे, चाहे तो हमारा कस्टमर मेरे वहाँ आए, चाहे मेरे वाला तुम्हारे वहाँ आए। तो ये जुपिटर जिसके छठे घर में होगा ना, वो ऐसी ऐसी डील निकालेगा, और जिसका राहु छठा होगा वो तो कहता है छोड़ना नहीं है मैंने सामने वाले को। जिसका शनि छठा होगा वो कहता है मैं मेहनत से सामने वाले को लड़ के दिखा दूंगा। जिसका शनि छठा हो, इंसाफ वाले होते हैं, लड़ना जानते हैं, लेकिन मेहनत करके लड़ेंगे, गिराने। राहु लेकिन छठा होना, वो तो आइडिया ही बनाता रहेगा कैसे मैं उसकी दुकान को गिरा दूं, वो वो राहु का काम है। इसलिए राहु वाले पॉलिटिक्स में बहुत अच्छे होते हैं। छठा राहु जब हो ना तो पॉलिटिक्स में ये करना पड़ता है, करना पड़ता होगा, खास करके आज के ज़माने में जैसा है। तो ये बात है। फिर जैसे मंगल छठा है तो वो आर्मी वालों के लिए अच्छा है, क्योंकि आर्मी वाला, आर्मी को क्या करना है, उसको तो लड़ना पड़ेगा, डील ऊपर वाले पॉलिटिशियंस, प्राइम मिनिस्टर्स आपस में मिलकर फॉरेन मिनिस्टर्स कर सकते हैं। आर्मी वाला नहीं कह सकता सामने वाले को हेलो भाई साहब चलो कुछ डील कर लेते हैं। नो, उनको तो जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस या प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से जो ऑर्डर आता है वो उसको फॉलो करना है। तो आर छठा मंगल होता है ना, वो आर्मी में अच्छे होते हैं, वो कहते हैं सामने वाले को कैसे ख़त्म करना है, तो वो उसका काम है। सो डिपेंड करेगा छठे घर में क्या प्लानट है आपके जब पैदा हुए, उस हिसाब से दिखाएगा कि आपका कंपटीशन के प्रति क्या अप्रोच होगा। आ, ये याद रहे। सॉरी, ब्रेक का टाइम हो रहा है। हाँ सॉरी, हमें लेना होगा एक बहुत छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. Break से पहले हमारी बात हो रही थी, हम एक्वेरियस के ऊपर बात कर रहे थे। हाँ, आपके कुछ मैसेजेस आ गए हैं, बट एनीवे हम पढ़ेंगे ये मैसेजेस भी बाद में। जल्दी एक्वेरियस फिनिश करते हैं और उसके बाद पाइसिस और फिर आपके कॉलों का सिलसिला। सो एक्वेरियस के लिए ये छठे घर में हो रहा है ग्रहण, तो छठे घर में इसलिए आपको कंपटीशन का सामना करना पड़ सकता है, टफ कंपटीशन आपको फेस करना पड़ सकता है। फिर छठा घर हमारे डे टू डे एक्टिविटीज़ का भी है, जो हमारे डेली रूटीन है उसका। तो एक्वेरियस वाले अपने डेली रूटीन को चेंज करने के बारे में सोचेंगे, शायद जिम जाने के बारे में सोचना शुरू कर दें, <clears throat> excuse me, शायद डाइट को चेंज करने की बात शुरू कर दे, कुछ ना कुछ ऐसा होगा। और एक्वेरियस वालों के लिए क्योंकि ये छठे घर में ग्रहण हो रहा है, इनको अब्डोमिनल एरिया से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम से लोअर अब्डोमिनल एरिया के गुजरना पड़ सकता है। कभी कभी कोई प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर से कंसल्ट करना है, डॉक्टर ही है जो आपको इस पर सही जवाब दे पाएंगे। बट कोई कंपटीशन फेस करना पड़े किसी से आपको, ये और, और छठा घर इसका है, ये ये कोर्ट केस का भी माना जाता है, तो आपको शायद कोई ना कोई वकील के ऊपर पैसा खर्चना पड़े या या कोर्ट तक मैटर कोई जाए या कोई नोटिस आपको आ सकता है, तो उसकी भी तैयारी आपने रखनी है। बट अगेन डिपेंड करेगा कि छठे घर में फॉर एग्जांपल आपका जन्म का सूर्य पड़ा है और वहीं पे ग्रहण हो रहा है, तो फिर उनको कोर्ट से फ़ाइन आ सकता है। लेटेस्ट से छठे घर में राहु है और वहीं ग्रहण हो रहा है, तो आपको कोर्ट केस में जीत मिल सकती है, आपको कोर्ट केस से फ़ायदा होगा। सो डिपेंड करेगा कि बर्थ प्लेसमेंट क्या है, ये तो जनरल बात है, लेकिन बर्थ प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंड करेगा कि क्या है। ऐसे ही है कि एक ही चीज़ है, दो डिफरेंट चीज़ों में वो डालोगे तो अच्छी या बुरी बाद में बन सकती है। तो ग्रहण सबके एक्वेरियस के छठे घर में ही हो रहा है, लेकिन छठे में क्या पड़ा है वो बहुत मैटर करता है। फॉर एग्जाम्पल नमक है, अब आपके पास खीर भी पड़ी है, कोई चाट भी है, या आपके पास मिंट सॉस है, चटनी है, इमली की चटनी है, आइसक्रीम है आपके पास और चाट पड़ा है। अब आप वही इमली की चटनी चाट में डालोगे तो ठीक है, अच्छी लगेगी, लोग कहेंगे भी कि ठीक है। अगर किसी ने इमली की चटनी आइसक्रीम पे डाली तो क्या करोगे आप? आपको लगेगा कि उसका मेंटल बैलेंस जो है इस बंदे का, बंदी का जा चुका है कि इमली डाली आइसक्रीम के ऊपर, इमली कौन डालता है? तो वही इमली है, चाट के ऊपर अच्छी लग रही है, आइसक्रीम के ऊपर बुरी चीज़ वही है, कहाँ पड़ती है उसके ऊपर डिपेंड करता है। सो, यही है, ये छठे घर में राहु सब एक्वेरियस वालों के लिए छठे घर में बर्थ प्लेसमेंट क्या है वो मैटर करता है। तो बर्थ प्लेसमेंट के लिए बर्थ चार्ट देखना पड़ता है, बेसिकली ये बात है। तो कंपटीशन की तैयारी करिए, कंपटीशन बुरा नहीं है लेकिन एग्रेसिव होने की ज़रूरत नहीं है इस वक्त, और आपको काफ़ी सारे ऑपोजिशन का, कंपटीशन का सामना करना पड़ सकता है एक्वेरियस वालों के लिए। अब बढ़ेंगे पाइसिस की ओर, last but not the least. Pisces वालों के लिए ग्रहण हो रहा है पांचवें घर में। सो, पांचवा घर काहे का है? पांचवा घर हमारे फ्यूचर का है, हमारी औलाद का भी माना जाता है, हमारा फ्यूचर का माना जाता है। तो पांचवें घर में ये ग्रहण होने के कारण पाइसिस वालों के लिए औलाद से रिलेटेड कोई राज खुलेंगे। पाइसिस वाले पहले तो वो हैं जिनका जन्म फरवरी में कहीं ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड से लेकर के ट्वेंटी फर्स्ट मार्च के बीच बीच जिनका जन्म हुआ है वो पाइसिस है। तो इस समय औलाद से रिलेटेड कोई राज खुल सकता है, औलाद से रिलेटेड कोई नई बात पता चल सकती है। हो सकता है आपका, आपकी औलाद आपको आकर के कहे कि मुझे कोई लड़का या लड़की मिल गई है, मुझे उसे शादी करना, ये हो सकता है। या औलाद की हेल्थ आपको सता सकती है। फ्यूचर की वरी, फ्यूचर के प्लान्स को चेंज करने की वरी सता सकती है, क्योंकि पांचवा घर फ्यूचर है। तो जब पांचवें घर में ग्रहण हो रहा है ना, तो आपको आपने अगले एक साल के लिए, दो साल के लिए कोई प्लान बनाया हो या तीन साल का कोई प्रोग्राम आपका हो कि ये पहले ऐसे करना है, फिर ऐसे करना है, फिर ऐसे, तो ये सारा कुछ आपको चेंज करना पड़ सकता है। तो अपने प्लान्स को री प्लान ए से मूव होकर के प्लान बी में शायद जाना पड़े, प्लान बी नहीं है तो प्लान बी बनाना पड़ेगा, ये हो सकता है। दूसरा, फिफ्थ हाउस में ग्रहण होने के कारण आ, जैसे मैंने आपको बताया, एक तो औलाद से रिलेटेड तकलीफ हो सकती है, और फिफ्थ हाउस हमारी क्रिएटिविटी का भी है और हमारी प्रोडक्टिविटी का है। तो ऐसे दौर से भी आप टेम्पररी गुजरोगे पाइसिस वाले के, आपको लगेगा यार अभी कुछ नहीं करना, मैंने कोई प्लान अभी फ्यूचर का नहीं बनाना, कुछ न कुछ न करने को दिल दिल ऐसा करे कि मुझे कुछ करना नहीं है, बस बैठे रहना, इस तरह की सिचुएशन से टेम्पररी गुजार सकता है। लेकिन इवेंचुअली, क्योंकि ग्रहण तो थोड़ी देर रहता है, उसके बाद वहाँ उजाला भी होता है, तो आपको उस अंधेरे के बाद कहीं रोशनी की किरण नज़र आए और आप फिर नया प्लान बनाओ, ये नज़र आता है। जो स्टूडेंट है पाइसिस वाले जो पढ़ रहे हैं, उनको थोड़ा सेटबैक फेस करना पड़ सकता है इस समय के अंदर जहाँ पर पांचवें घर में ग्रहण हो रहा है।
और ये ज़रूर हो सकता है कि आप जो लोग जॉब कर रहे हैं, काम पर आपको कोई प्रेजेंटेशन देने को बोल बोला गया है, तो हो सकता है आप प्रेजेंटेशन की तैयारी बहुत अच्छी करो, लेकिन जब प्रेजेंटेशन देने की बात बारी आती है तब आप हो सकता है कि पूरी तरह परफॉर्म ना कर पाओ ऐसे। तो मेक श्योर करिएगा कि तैयारी जहाँ आप एक बार करते हो वहाँ दो बार या तीन बार कर लेना, ताकि मिस्टेक के चांस या कुछ रह जाए उसके चांस कम हो जाएंगे। आपको प्रैक्टिस ज़्यादा करनी होगी, यही मैं कहूँगा। पाँचवें घर में, हाँ, पाँचवें घर में ग्रहण है तो स्टमक का ध्यान रखना होगा, पेट से रिलेटेड तकलीफ से गुजार सकता है। तो ये थी सारे साइंस का प्रेडिक्शन ग्रहण को ध्यान में रखते हुए। और अब हम बढ़ेंगे कॉलर्स की ओर, और, साइंस में कुछ रह गया हो तो माफ़ी चाहते हैं, आ, बता दीजिएगा, टेक्स्ट कर दीजिएगा, हम कवर कर लेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि हमने सारा साइंस बराबर कवर किया है, इन केस कुछ रह गया हो तो ज़रूर आप हमें बता सकते हैं। ये ग्रहण बहुत कस्प पे हुआ है, इसलिए मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि आपको अपनी साइन तो सुननी है, अपने से आगे एक साइन और सुननी है। सो पाइसिस को पाइसिस भी सुनना है, एरीज भी सुनना है, तो ये बात है। तो आपको एक साइन आगे ज़रूर सुननी है। हम बढ़ेंगे कॉलर की और टीम को कहेंगे। Hello
Hello?
Hello
Hiya.
Hello,
Yeah, hi. I'd like to know about my
हाँ, लगता है अगले कॉलर की ओर आगे बढ़ना होगा। उनके लाइन में कोई इश्यू है मुझे लगता है, आ, या हमारे लाइन में इश्यू है, वो तो अब पता चलेगा जब दूसरे कॉलर की ओर बढ़ेंगे। अगले कॉलर की ओर बढ़ते हैं।
Hello?
Line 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 five देखेंगे।
Hello?
हेलो, इनकी भी आवाज़ नहीं आ रही। अगले कॉलर की ओर बढ़ेंगे। Hello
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 hello नमस्ते इमरान जी।
hi hello,
hello hello नमस्ते इमरान जी।
न, नमस्ते नमस्ते जी।
जी मुझे अपने बारे में पूछना था।
श्योर, नाम का पहला लेटर क्या है आपके?
ए।
A for apple.
हाँ जी।
Date of birth क्या है?
Eleventh of August
hmm
nineteen seventy four.
ग्यारह अगस्त सेवेंटी फोर।
जी।
टाइम क्या है?
Eleven forty five A M.
Eleven forty five A M.
A M morning का।
कहाँ का बर्थ है आपका?
यह है लोहारू हरियाणा इंडिया।
लोहारो।
हाँ जी लोहारू हरियाणा में है।
बहन जी लोहारा है या लोहारो है?
लोहारू महेंद्रगढ़ के आसपास पड़ता है।
किसके आसपास?
महेंद्रगढ़।
टीम को कहेंगे आवाज़ जो गेन है बहुत ज़्यादा है, अगर गेन थोड़ा कम हो जाए तो आवाज़ क्रैक नहीं होगी। Loharu,
L O H A R U Loharu. वैसे ले लेता है उसमें आप लेंगे
सॉरी स्पेल करिए प्लीज़ मेरे लिए again.
L O
Hmm
H A R U
L O H A R E
U U U for umbrella.
R U,
Loharu.
हाँ लोहारू आ गया। थोड़ा स्पेलिंग चेंज कर दो तो लाहौर बन जाएगा मुझे लगता है। ग्यारह ग्यारह अगस्त नाइनटीन सेवेंटी फोर लोहारू भारत में जन्म है आपका। ग्यारह बज के पैंतालीस minute eleven forty five A M को आप पैदा हुई। तुला लग्न की आपकी कुंडली है और चंद्रमा आपका मेष राशि का है।
जी।
तो क्या आपका नाम राशि से रखा गया है या कोइंसिडेंट?
नहीं I think randomly रखा क्योंकि हमारे घर में किसी का नाम राशि से नहीं है तो रैंडमली ही रखा गया शायद वो इसीलिए।
तो आपने ए ए ए बताया ना, ए से, सॉरी मेरे टॉक बैक में ए से आपका नाम
हाँ ए है पर शायद वो रैंडमली रखा गया तो बाई चांस ए पे ही रखा गया है।
तो, तो कोइंसिडेंटली आपका नाम राशि के ऊपर से ही रखा गया है।
हाँ। जी जी।
हम्म हम्म बताइए क्या प्रश्न है बहन जी, क्या जानना चाहते हैं? एक दो बातें हैं जो मुझे
जी मुझे अपने जी हाँ जी कैरियर के बारे में पूछना था।
जी करियर,
कैरियर के बारे में हाँ जी।
एक बात मुझे नज़र आ रही मैं बता देता हूँ,
जी।
फिर हम करियर के ऊपर आपका जो सवाल है उसके ऊपर जाएंगे।
हाँ जी।
हम्म बहन जी आपको शोल्डर या दांत की कोई ट्रीटमेंट करानी पड़ेगी, तैयारी रखिएगा।
जी हाँ मेरा अपॉइंटमेंट है दांतों का मेरा सालों से थोड़ा सा प्रॉब्लम चल ही रही है तो अभी जुलाई में ही है मेरा अपॉइंटमेंट है।
हम्म अच्छा, दांतों का अपॉइंटमेंट है आपका, है?
जी।
चलो अच्छी बात है। <laughs> दांतों ठीक है, डेंटिस्ट के पास जाइए, ध्यान रखिएगा क्योंकि आपकी कुंडली कहती है दांत या शोल्डर की ट्रीटमेंट होगी अभी यही समय के अंदर, सितंबर से पहले बेसिकली, तो आप जुलाई में ही जा रही है तो ठीक है।
जी। हाँ जी।
आ, रहा सवाल करियर का, कामकाज के बारे में आपने पूछा है।
हाँ मुझे किस फ़ील्ड में जाना मैं मतलब पूछनी मेरे प्लानेट क्या कहते हैं मुझे किस फ़ील्ड में जाना चाहिए कैसे कैरियर मैं घर घर से ही कोई बिज़नेस करना चाहती हूँ मतलब जो मैं नहीं कर सकती। मैं चाहती हूँ घर से ही कोई काम शुरू करूँ पर ये नहीं समझ आ रहा किस चीज़ से रिलेटेड मुझे करना चाहिए।
हम्म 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 हम्म।
वैसे मेरी मानिए तो आपको पुलिस में भर्ती हो जाना चाहिए, बाकी तो कुंडली देखेंगे।
मैं तो बहुत बहुत डरपोक हूँ मैं तो।
हाँ हाँ हम्म। जिस तरह का आपका चंद्रमा है मेष राशि का, तो ज़रूरी नहीं कि पुलिस का मतलब पुलिस वाले ही हो, एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क भी हो सकता है, लेकिन सरकार या पुलिस का काम हाईली रिकमेंडेड है। बट पुलिस के लिए घर से तो काम नहीं हो सकता, सो आप घर से क्या करना, घर से कुछ करना चाहती है तो वो आप पूछ रही है क्या करना चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी।
इंटरेस्टिंग।
मतलब मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकूँ वर्किंग आवर्स जो है, मैं ऐसा कोई काम चाहती हूँ क्योंकि घर से ही हो सकता है।
अच्छा, आपकी कुंडली जो है ना बहन जी, तुला लग्न की है और राशि मेष है, ठीक है।
जी।
दसवां घर करियर का माना जाता है।
हाँ जी।
दसवां घर जो करियर का है आपकी कुंडली में, उसमें तीन प्लानेट है। एक है बुध, एक है सूर्य और एक है शुक्र।
जी। एक मरकरी एक नहीं।
तो ये तीनों एक साथ पड़े हुए हैं। मैं आपके दशमांश को भी देखूं तो वो भी मकर राशि का है।
जी। हाँ जी।
आपका टाइम ऊपर कितनी हद तक एकदम कितना एक्यूरेट होगा? थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है या आपको लगता है ठीक है एकदम?
जी मेरे पेरेंट्स ने तो ये बताया कुंडली भी हिसाब से बनी हुई है, मैं कह नहीं सकती।
अच्छा, कुंडली भी 1145 की ही बनी है।
हाँ मतलब इधर भी मतलब कुंडली में यही टाइम लिखा हुआ है।
हम्म
और जैसे मैं डी वन देखती हूँ तो अपना काफ़ी जो मैं अपना अपना आपको जज करती हूँ तो मुझे लगता है डी वन तो काफ़ी ठीक है हिसाब से जैसा मेरा नेचर है वो सब मैं देखती हूँ। और डी नाइन का मुझे नहीं आइडिया, मुझे वो नहीं देखना आता।
हम्म नहीं, D D D D D one जो है ना बहन जी, वो तो चेंज भी नहीं हो रहा।
और हाँ जी वो दस डिग्री का है ना मेरा।
डी वन की मुझे फ़िक्र नहीं है, डी टेन की फ़िक्र है कि डी टेन अगर सही है कि नहीं। सो डी वन के हिसाब से अगर मैं कंसंट्रेट करूँ, डी वन के ऊपर ही ध्यान दूँ, तो आपको काम करना चाहिए बुध से जुड़ा।
हम्म। ओके।
बुध से जुड़ा काम बहुत अच्छा रहेगा। और चंद्र, सो बुध में आएगा ई कॉमर्स,
ओके।
सिखाना, पढ़ाना या या छोटे बच्चों से जुड़ा कोई काम, वो वो बुध के अंदर आएगा, तो ये आपको कंसिडर करना चाहिए।
हम्म।
दूसरा, आपका शुक्र वर्गोत्तम है, आपका शुक्र बहुत पावरफुल है, तो शुक्र से जुड़ा काम मतलब कपड़े, ज्वेलरी या फैशन गुड्स, और इवन इंटीरियर के आइटम्स, घर के अंदर जो सजावट की चीज़ें हैं, आप लाइन पे बनी रहिए, आपसे बात करेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
फिलहाल हम बढ़ रहे हैं बहुत छोटे से ब्रेक की ओर।
जी।
बहन जी का सवाल है करियर के मामले में कुंडली क्या कहती है, आइए देखेंगे कि कुंडली करियर का कौन सा घर होता है और उसको कैसे देखा जाता है, उसके ऊपर बात करेंगे। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. Break से पहले हमारी बात हो रही थी कॉलर के साथ, उन्होंने अपने बिजनेस कामकाज के बारे में पूछा, क्या उनकी कुंडली कहती है क्या नहीं। कामकाज के मामले में अगेन आपको अब तक तो पता चल गया होगा, कुंडली में टोटल बारह घर होते हैं। बारह घर, बारहवें घर में दसवां घर काम का है। आप चाहे कोई भी काम करो, ठीक है, आप चाहे आ, चाहे कोई भी काम, कोई भी काम दुनिया का करो, काम तो करना ही पड़ता है। तो अच्छा काम, बुरा काम, सही काम, गलत काम, लीगल काम, इलीगल काम, जो भी काम आप करते हैं वो आपके दसवें घर में आता है। चाहे आप सोना चांदी बेचो, चाहे आप खुदा ना खास्ता ड्रग्स बेचो, लेकिन ये सब कुछ दस, जो गलत काम भी करते हैं उनको भी तो काम के लिए मेहनत तो करनी पड़ती है, ऐसा तो हो नहीं जाता। चाहे बिल्कुल ही गलत काम क्यों ना हो। फॉर एग्जांपल किसी, पहले भी बताया आपको, बैंक में डाका डालना या या चोरी करना, कोई बंदा चोरी करता है तो चोरी करने के लिए भी तो काम करना पड़ता है, मेहनत तो करनी पड़ती है। चोर की ज़िंदगी आसान थोड़ी होगी, इजी है क्या चोरी करना? वो कहीं जा कर के थोड़ी वो किसी के घर जाकर कहेंगे कि हेलो, नॉक करते हैं, कैसे हैं आप, हम आए हैं आपके घर चोरी करने, क्या सामान पड़ा है? तो आप भी दरवाज़ा खोलते हैं, चोर आए, ओह चोर आए, आइए आइए आइए, क्या लेंगे, चाय पानी समोसा बनाए कुछ आपके लिए, देखो उधर तिजोरी है वहाँ वो पड़ा है ले लीजिए आप, उधर वो पड़ा है। ऐसा तो होता नहीं, ऐसा तो फिल्मों में भी नहीं होता चोरों के साथ। तो बस वो भी, उनको भी काम करना पड़ता है, लेकिन वो गलत काम कर रहे हैं, सही काम नहीं है, मॉरली एथिकली राइट नहीं है, जो आप लीगली राइट नहीं है, ये नहीं करना चाहिए, बट मेहनत तो उनको भी करनी पड़ती है। सो दसवें घर में, फिर दसवें घर में क्या प्लानेट पड़ा है उस हिसाब से आप काम करते हो। देखो काम हम करते हैं इसीलिए कि हमें कुछ मिल जाए, और ये डिज़ायर जो है वो हमारा मून दिखाता है, ये हमेशा याद रखिएगा। ओके, मून हमारे डिज़ायर, देखिए नेसेसिटीज एंड डिज़ायर डिफरेंट चीज़ है। मतलब एक, एक देखिए चोरी के भी डिफरेंट सिनेरियोज हो सकते हैं। एक बंदा हेल्दी है, हट्टा कट्टा है, बस वो उसको जल्दी पैसा बनाना इसलिए चोरी कर रहा है।
तो ये एक है। एक व्यक्ति बेचारा बड़ा बुरे हालात से गुजर रहा है, उसको जॉब करनी है लेकिन जॉब नहीं मिल रही, भूखा है और उसके पास कुछ नहीं बचा और वो चोरी कर बैठता है। चोरी इन एनी केस गलत है, बट यहाँ पर सिनेरियोस बहुत डिफरेंट है चोरी। तो नेसेसिटीज़ अलग है, डिज़ायर, ग्रीड, ये सब कुछ अलग है। ओके, बेसिक नेसेसिटी के लिए कुंडली में जुपिटर बहुत इंपॉर्टेंट है और जो लग्जरियस चीज़, स्टैंडर्ड वाली चीज़, महंगी चीज़, उसके लिए शुक्र आएगा। इस पे बात करेंगे, सॉरी मैं एस्ट्रोलॉजी की फिलोसॉफी की ओर जा रहा हूँ। Let us go on to the caller, वरना बात हमारी कहीं और चली जाएगी। Line line five, hello hello
hello.
बहन जी, आप अपना टीवी प्लीज़ बंद कर दीजिए वरना मुश्किल होगा बात करना।
हाँ जी, बंद कर दिया। जी, कर दिया बंद।
बहुत अच्छा किया, बहुत ही अच्छा किया आपने। अम, हमारे प्रोग्राम में कॉल मिलाने के बाद जो दूसरा अच्छा सबसे काम किया वो आपने टीवी का वॉल्यूम बंद किया, वो है। सो, आपको शुक्र का काम करना चाहिए। तो बुध और शुक्र, तो बुध मतलब बच्चों से जुड़ा काम, ये बहुत अच्छा रहेगा। और इनफैक्ट बुध से भी पहले शुक्र का काम होगा क्योंकि शुक्र वर्गोत्तम है, ये मैंने बाद में रियलाइज़ किया।
जी।
आ, तो पहले तो शुक्र का काम करिए क्योंकि लग्नेश है और वर्गोत्तम है, करियर के घर में है, करियर का मालिक अपने से दसवां है, मतलब आपको अपना खुद का काम करना, घर से काम करना रिकमेंडेड है, कर सकते हैं, उसमें कोई शक नहीं।
जी। जी।
लेकिन काम किस चीज़ का करना है वो है, अगर आपको नौकरी करनी है ना तो सूर्य की करना, मतलब गवर्नमेंट। अगर खुद का काम करना है ना तो शुक्र का करना, मतलब शुक्र मतलब क्या, कपड़े,
जी। जी। जी।
ज्वेलरी,
जी।
मेकअप,
हुँ।
फैशन की हर चीज़, सजने संवरने की, फैशन की हर चीज़ वो आपके लिए अच्छी है, वो कंसिडर किया जा सकता है।
जी।
और घर के दिखावे की चीज़ें, मतलब शो पीस जो घर में हम नहीं रखते, कोई फ्लावर वास हो गया या बेसिकली इंटीरियर डिज़ाइनिंग या या इवन इसके साथ कपड़े अगर आप मैच कर लो तो ये जो कर्टन्स नहीं होते,
जी हाँ, जी। हाँ जी, हाँ जी।
कर्टन्स का काम कर सकती हैं आप। बेसिकली जो इंसान सजने संवरने के लिए, खुद के लिए, अपने बॉडी के लिए या मकान को सज, की सजावट के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल करता हो, आपने उनका काम करना चाहिए आइडियली।
जी।
हम्म, यही शुक्र आपका दशमांश में भी बहुत ही पावरफुल है।
जी।
So this is highly recommended. And दशमांश में लग्नेश बारहवा है, मतलब क्रॉस कंट्री काम, चंद्र सप्तम है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम,
जी। हाँ जी।
यहाँ से कोई चीज़ भारत भेजिए, भारत से कोई चीज़ इधर लाइए,
जी।
ये सारे काम हैं जो आप कंसिडर कर सकती है। आपका क्या प्लान है, आपने क्या सोचा है?
मेरा एक्चुअली दिमाग एक जगह टिकता ही नहीं है, कभी कुछ होता है कभी कुछ, वो इसलिए मैं कंफ्यूज रहती हूँ कि क्या करूँ।
अच्छा,
इसलिए मैंने सोचा आपकी हेल्प लेती हूँ कि नहीं प्लानट क्या कहते हैं, मेरे को किस चीज़ में फोकस करना चाहिए।
नहीं तो अब तक आपने क्या क्या सोचा है, क्या क्या किया है, क्या आपने आपका प्लान अब तक का क्या क्या रहा है?
मैंने सोचा था जैसे इंडिया से मैं परफ्यूम लाई थी, मैंने कहा वो मैं ट्राई करती हूँ पर मेरा सक्सेसफुल नहीं हुआ।
क्या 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 लाई थी?
तो हालाँकि मैंने बहुत स्मॉल परफ्यूम वगैरह लेके आई थी इंडिया से, परफ्यूम इत्र वगैरह जो होते हैं, हाँ इत्र जो होते हैं।
इंड क्या लाई? परफ्यूम्स। अच्छा अच्छा अच्छा
तो मैंने ट्राई किया पर वो उसमें मेरा मतलब मैंने और भी कई चीज़ें लेके आई पर मेरे ऑनलाइन कभी बिका ही नहीं, कोई सामान बिकता ही नहीं मेरा। तो इसलिए मैं मुझे समझ नहीं आया मैं कहाँ से शुरुआत करूँ, कैसे करूँ, या मुझे कुछ और फील्ड में जाना चाहिए
अच्छा। देखिए, जहाँ हम्म, जहाँ तक आपके बिजनेस की प्लानिंग है वो तो कोई कोई जो इस फील्ड का वो एडवाइस करेगा कैसे करना है।
कि मेरे प्लानट कुछ और कहते हैं।
मैं तो आपको सेक्टर बता सकता हूँ किन सेक्टर्स में आपको जाना चाहिए।
हाँ जी, हाँ वही हाँ।
सेक्टर्स ये वाले to the best of my knowledge ये सेक्टर्स हैं जो आपको सूट करेंगे, आपको इसमें जाना चाहिए। ये फील्ड आपके परफ्यूम भी शुक्र के अंदर आता है। हर वो चीज़ जो फैशन से जुड़ी हो ना वो आपके लिए अच्छी है। उसमें परफ्यूम भी आ गया, मेकअप आ गया, कपड़े आ गए, ज्वेलरी, आर्टिफिशियल ज्वेलरी, ये सारा कुछ आप कंसिडर कर सकती है, ये करने लायक चीज़ है।
जी हाँ जी।
ये शुक्र एक एक
आप मेरा लक्की कोई नाम अक्षर या नंबर बता सकते हैं?
हाँ, ए, ए, एक और चीज़ है, एक एक और, हाँ वो भी बता देता हूँ। एक और चीज़ है जो आप कंसिडर कर सकती हैं,
हाँ जी।
केटरिंग, लेकिन घर से, घर से खाने का काम, खाने केटरिंग फूड, वो भी कंसिडर।
हाँ मेरे हस्बैंड कई बार मेरे हस्बैंड कई बार कहते हैं कि मुझे शुरू करना चाहिए रेस्टोरेंट काम पर वो <laughs> मेरे लिए बहुत मुझे बहुत वो लगता है, हेक्टिक वाला काम लगता है बहुत।
अच्छा बहन जी, आपको काम भी करना और हेक्टिक भी ना हो, ऐसा है? हम्म, अच्छी बात है।
खाने का हम लोग घर का ही खाना बना बना के थक जाती हूँ, तो <laughs> ये लगता है कि कुछ डिफरेंट करना है।
हम्म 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 हम्म। तो आप छोटे से क्यों नहीं शुरू करती? मान लीजिए आप घर पे तो बनाती ही है घर के लिए, ठीक है ना, थोड़ा ज़्यादा बना करके आप उसकी कोई एडवर्टाइजमेंट करिए कि आप, आप ऑब्वियसली इसके लिए आपको हेल्थ एंड सेफ्टी का सर्टिफिकेशन चाहिए होगा काउंसिल से, वो ले लीजिए, लाइसेंस ले लीजिए, जो जो नेसेसिटीज़ है गवर्नमेंट की गाइडलाइंस और रेगुलेशंस उसको फॉलो करके आप कुछ ऐसा काम क्यों नहीं शुरू करती?
हाँ जी। हम्म। जी।
आई I think आप अच्छा कर पाओगी इसमें।
जिस तरह का शुक्र है।
मैं ट्राई करूँगी ट्राई करूँगी।
हम्म, ये ये कंसिडर करने वाली चीज़ें हैं। आपके गुड लक के लिए कुछ उपाय है बता देता हूँ। जब आप कंपनी अपनी शुरू करो, नाम आपने शुरू करना है, नाम रखना है ए से, A for apple, L for Lima, E echo.
Okay.
So अ, ल और ई, ऐसा आपने नाम रखना है।
Okay.
इवन जिसका प्रोनाउंसिएशन भी ई से होता हो। फॉर एग्जाम्पल इल्यूजन, इल्यूजन लिखा आई से जाता है लेकिन प्रोनाउंसिएशन उसका ई होता है, इल्यूजन। सो जिसका प्रोनाउंसिएशन ई से होता हो वैसे हर चीज़ आपके लिए ठीक है।
Okay.
जैसे इंडिया केटरिंग लेटर से, ओके, कुछ भी ऐसा जो अ, ल और ई से शुरू होता हो।
Okay.
आपको आ, अच्छा रहेगा अगर आप एक नीलम डालती हैं,
Okay. ओके.
ब्लू सफ़ायर अच्छा रहेगा, ज़रूर डालिए। दूसरी बात,
मैंने डायमंड मैंने डायमंड एंड पन्ना डाल रखा है, वो बताया था मुझे किसी ने गले में पन्ना और हीरा दोनों डाल रखा है।
ठीक है, ठीक है, जिन्होंने बताया जिन्होंने बताया सही बताया, गलत नहीं बताया, but I would prioritize prioritize blue sapphire. आपको पहले ब्लू सफ़ायर डालना चाहिए।
वो मैंने डाला था फिर मैंने निकाल दिया, मैं डाल दूँगी फिर से डाल दूँगी।
हाँ, ब्लू सफ़ायर पहला है, वो डालिए। एक और बात आपको बताता चलूँ, अभी आपके सितंबर में राहु बदलेगा और आपके आठवें घर में आएगा, चंद्र से दूसरे घर में।
हाँ जी।
तो आठवें घर में जब ये राहु आएगा ना, ये फ्रस्ट्रेशन में बस कुछ करना ही है, कुछ काम करना ही पड़ेगा, अब बस उस चक्कर में आप कुछ गलत मत करिए बैठिएगा।
जी।
हम्म, कभी कभार हम, हमारा ह्यूमन नेचर है, हम कोई काम करने जाते हैं, जब वो स्लो हो रहा हो, प्रोग्रेस उसकी स्लो हो, हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, ये होता है।
जी। जी।
ओके, सबका लेवल डिफरेंट होगा।
जी। जी।
तो आप उस फ्रस्ट्रेशन में आकर के कुछ नया करने, जल्दी जल्दी करने के चक्कर में या जल्दी बिजनेस एस्टेब्लिश करने के चक्कर में कोई गलत स्टेप मत उठा लीजिएगा या ओवरबोर्ड मत चली जाइएगा, ये खास ख्याल रहे। या एग्रेसिव बाइंग मत कर लीजिएगा। फॉर एग्जांपल आप परफ्यूम बेचना चाहती हैं तो परफ्यूम बेचने के लिए आपको पहले ख़रीदने पड़ेंगे, तो ऐसा ना हो कि आप अपनी सारी जमा पूंजी सिर्फ परफ्यूम ही खरीद लिए सारे बेचने के लिए और ना बिके तो, तो ऐसी एग्रेसिव बाइंग से अपने आप को आपने रिफ्रेन रोकना है,
जी। जी। जी।
ये खास ख्याल रहे। अगले दो साल आपके लिए फ्रस्ट्रेट, डेढ़ साल फ्रस्ट्रेटिंग हो सकते हैं, मेंटली प्रिपेयर रहिएगा इस चीज़ के लिए, लेकिन slow and steady wins the race.
ji.
हल्के से आराम से काम करिए, जल्दबाजी मत करिएगा, यही मैं कहना चाहूँगा। सेक्टर तो यही बनते हैं जो मैंने आपको बताया।
Okay thank you. और और नीलम कितने रत्ती का और कहाँ उंगली में या गले में कहाँ?
नीलम आपको गले में डालना है, अराउंड तीन कैरेट का गले में डालिए,
जी। ठीक है।
ये ये अच्छा रहेगा।
Thank you.
Thank you so much for calling बहन जी।
Thank you so much. Thank you.
Good luck, you welcome. ये थी हमारे कॉलर जिन्होंने अपने बारे में पूछा, जानना चाह रही थी कामकाज के मामले में। शुक्र इनका वर्गोत्तम है, एक एक्सट्रीमली पावरफुल वीनस है, ये मेरा ध्यान बाद में गया। सो पहले वीनस का काम इनको करना चाहिए और उसके बाद कहीं जा कर के शुक्र आएगा, बुध का काम आएगा। जबकि मैंने पहले बुध बोला था, लेकिन एक्चुअली सबसे पहले इनको वीनस का काम करना चाहिए। और वीनस टीवी पे नहीं, वो हम कर रहे हैं, वीनस का काम, वीनस से जुड़ा काम कर लीजिए। वैसे नौकरी जॉब करनी है तो सूर्य बहुत पावरफुल है यहाँ पर। आ, तो यहाँ पर सरकार यानी पुलिस के लिए एडमिनिस्ट्रेशन का काम, काउंसिल, ऐसी बॉडी जो काउंसिल के अंदर आती हो या हाउसिंग के अंदर आती हो, सोशल हाउसिंग, ऐसा किसी काम में जा सकती है, ऐसे डिपार्टमेंट में जॉब कर सकती हैं। एंड जहाँ पर खुद के काम की बात है, वीनस, वीनस है फैशन, वीनस है आर्ट, फैशन, ब्यूटी, खूबसूरती बढ़ाने का काम, ये सारा कुछ वीनस, मेकअप, हर, हर, हर वो लग्जरियस गुड्स, महँगी चीज़ें खूबसूरती बढ़ाने के लिए। जैसे इंटीरियर है ना, आप, आप एक बिल्डिंग में जाते हैं, उस बिल्डिंग में लेटेस्ट से बहुत बड़ा ब्लॉक ऑफ फ्लैट्स है, उसमें हंड्रेड फ्लैट्स है। कितने? हंड्रेड एग्जाम्पल। अब हंड्रेड फ्लैट्स है तो फ्लैट जब बिल्डर ने बनाया, इंजीनियर ने प्लान बनाया, आर्किटेक्ट ने, उस हिसाब से बिल्डर ने फ्लैट्स बना लिए। अब फ्लैट में क्या है, बिल्डर ने तो वही दीवारें रखी, वही रूम बनाए, सब फ्लैट एक ही साइज़ के, अज्यूम करते हैं कि एक ही साइज़ के सब फ्लैट है, मटेरियल वही है, सारा वही लगा है। लेकिन कौन सी चीज़ है जो हर फ्लैट को यूनिक और डिफरेंट बनाती है अंदर से? उसका इंटीरियर, हर एक के सोफे अलग है, अंदर का कलर, टाइल किसी ने कस्टमाइज करा कर, तो उसका इंटीरियर जो है उसकी खूबसूरती बढ़ाता है या उसको वो यूनिक यूनिकनेस देता है उसका इंटीरियर। तो ये शुक्र की बात है। तो ये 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 इसलिए शुक्र ब्यूटी से जुड़ा है। बट then again depend करेगा कि शुक्र के साथ किस प्लैनेट का कनेक्शन है, तो ज़्यादा पता चलेगा कि किस तरह के ब्यूटी के काम में, किस तरह की खूबसूरती के काम में जाएंगे। तो शुक्र ब्यूटी, घर की भी ब्यूटी बढ़ाने का काम, कई लोग, आप डोंट आपने देखा कि कई लोग गाड़ी की ही ब्यूटी बढ़ाते हैं। क्या करते हो, गाड़ी लेते हैं जैसे ही है वैसे ही उसका सब कुछ चेंज करते हैं, उसका व्हील बदलते हैं ना, कलर बदलते हैं ना, इंटीरियर बदलते हैं ना, वो गाड़ी की खूबसूरती बढ़ाते हैं। ये कई ये मेकअप आर्टिस्ट होते हैं, मेकअप आर्टिस्ट का काम हमें लगता होगा पता नहीं कितना डिफिकल्ट काम होता होगा, ऊपर वाले ने जो थोबड़ा बनाया है उसको भी उसको उसमें सुधार करना है, उसको अपलिफ्ट करना है। सोचिए ऊपर वाले की बनाई गई चीज़ को उसको अपलिफ्ट करना है तो किस कितना डिफिकल्ट काम होता होगा। मेकअप आर्टिस्ट का इजी नहीं है, हम सोचते नहीं है ज़्यादा उसके बारे में, लेकिन सोचिए जो चीज़ ऊपर वाले ने बना के भेजी उसको कैसे और सुधारा जाए, उसके काम में सुधार है कि नहीं। तो ये डिफ़िकल्ट काम होता होगा। बात करेंगे इस पर, फिलहाल बढ़ रहे हैं बहुत छोटे से ब्रेक की और मिलते हैं ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. Break से पहले हमारी बात हो रही थी खूबसूरती बढ़ाने के ऊपर। तो खूबसूरती बढ़ाने का काम शुक्र का है, इसीलिए शुक्र के अंदर जैसे मैंने आपको कहा मेकअप आर्टिस्ट भी शुक्र में आता है और इवन फोटोग्राफर, वो भी फोटोग्राफर अगेन शुक्र है और चंद्र है, क्योंकि फोटोग्राफर के लिए एक विजन भी चाहिए ना, तो वो चंद्र दिखाता है। फिर फोटोग्राफी में भी अगर आप देखें तो कितने सारे फील्ड है, कोई कोई लोगों की फ़ोटोग्राफ्स लेता है, कोई नेचर की लेता है फ़ोटोग्राफ्स, कोई प्रोडक्ट फोटोग्राफी करता है, डिफरेंट टाइप्स, कोई वेडिंग फोटोग्राफी में अच्छा है। सो ये भी डिफरेंट तरह की फ़ोटोग्राफीज है ना। अब जो नेचर की फ़ोटोग्राफी में एक्सपर्ट है या बर्ड्स की और नेचर की फ़ोटो, वो ज़रूरी नहीं कि वो वो अच्छा वेडिंग फोटोग्राफर भी बने। आ, आप आप समझे मेरी बात। कोई बंदा ये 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 अलग, कोई बहुत अच्छा जापानीज़ फूड बनाता है, उसको दे दो सरसों का साग हाथ में और मक्के के आटा दे दो मक्की का कि बस अब पका तो साग और मक्के की रोटी, ज़रूरी नहीं कि वो पका पाएगा, वो जापानीज़ फूड बनाता है। तो खाना है, लेकिन खाने के अंदर भी अलग अलग किस्म है ना, तो फोटोग्राफी में भी अलग अलग किस्म है। एस्ट्रोलॉजी में भी बहुत स्ट्रीम्स है, एस्ट्रोलॉजी के अंदर अंदर भी काफ़ी सारे आ, आ, क्या कहते हैं स्कूल ऑफ थॉट्स है जिसको फॉलो किया जाता है। तो हर फिर दुनिया में वैरायटी बहुत है और इसी से दुनिया चलती है। अब कोई आ, कोई भी फील्ड ले लो, कोई ऑप्टिशियन है, आँख का डॉक्टर है, आपके पता चला दांत में प्रॉब्लम है, आप चले गए ऑप्टिशियन के पास कि यार मेरे दांत में इधर प्रॉब्लम हो रही है, वो क्या कहेगा आपको? ये नहीं कि वो दांत का बेसिक नहीं जानता, ऑफकोर्स जानता होगा, उसने पढ़ाई की होगी, लेकिन बेसिक कुछ जानता होगा, लेकिन जो डेंटिस्ट कर पाएगा वो डेंटिस्ट ही कर सकता है। लेकिन अब आप ऑप्टिशियन के पास जा करके उसको कहो मेरा दांत ठीक कर दें, या आपको आंखों में कोई प्रॉब्लम हो जा करके आप डेंटिस्ट को जाकर मिलो, नहीं, दोनों मेडिकल की पढ़ाई दोनों ने की है, लेकिन दोनों की अपनी एक्सपर्टीज़ है। सो एक्सपर्ट कौन सा प्लानिट आपको बनाता है? शनि। शनि एक्सपर्ट बनाता है आपको, क्योंकि शनि एक्सपीरियंस है। ओके, जुपिटर नॉलेज है, शनि एक्सपीरियंस है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, है कि नहीं? तो इसी तरह जब एक डॉक्टर, एक, एक कोई व्यक्ति वो हार्ट सर्जन बना, सारी पढ़ाई उसने कर ली, जैसे पढ़ाई कर ली तो क्या उसको पेशेंट दिए जाते हैं कि जा भाई कर इस पे हार्ट की सर्जरी? नहीं, उसको किसी हार्ट सर्जन के अंदर काम करना पड़ेगा। पढ़ाई तो उसने कर ली लेकिन एक्सपीरियंस नहीं उसके पास, तो उसको किसी हार्ट सर्जन के अंदर काम, तो जुपिटर जितना पढ़ जितना भी ले, डिग्री कर ली उसने, एक्सपर्ट बन गया हार्ट सर्जरी, लेकिन part of study would be to shadow, इसके नीचे काम करना पड़ेगा। शनि कौन है? शनि बुजुर्ग आदमी है, बूढ़े आदमी है, ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड आदमी है। हमारे घर में दादा दादी ये सब शनि के अंदर आते हैं। हो सकता है हमसे कम पढ़े लिखे हो, लेकिन हमसे दुनिया उन्होंने ज़्यादा देखी है, हमसे एक्सपीरियंस उन लोगों का ज़्यादा है, और ये बहुत मैटर करता है। हम हमारी जनरेशन में दो किताबें हमने पढ़ ली, डिग्री आ गई, हम समझते हैं ये दादा दादी ये माँ बाप क्या हमें आता। अरे भाई तेरे से ज़्यादा, हमारे गुजराती में कहते तेरे से ज़्यादा दिवाली उसने देखी है। तो पढ़ जितना भी ले, एक्सपीरियंस बहुत पावरफुल है, ये याद रखिएगा, एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता है। एक डॉक्टर से ज़्यादा क्या बड़ी एग्जाम्पल हो सकती है? हार्ट सर्जन बन गया, फिर भी वो सर्जरी के लिए उसको पेशेंट नहीं दिए जाएंगे जब तक उसके पार्ट ऑफ स्टडी है उसको कि उसको सर्जन के नीचे काम करना पड़ेगा, एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा। अगर आपको कोई कहे कि ये अभी बंदा नया नया सर्जन बन के आया है, अभी इसने कोई ऑपरेशन किया नहीं है, आप पहले हैं, आपका हार्ट ऐसे ही बैठ जाएगा। आप सर्जरी कराने गए थे, हार्ट अटैक लेकर बाहर निकलेंगे, सीधे ख़त्म, डर के मारे कि यार ये तो कहीं चक्कर ना हो जाए लंबा। तो हम प्रेफर करेंगे एक्सपीरियंस्ड। तो किसी के नीचे काम, तो एक्सपीरियंस जो सिखाता है वो और कुछ नहीं सिखाती। तो ये याद रखिएगा, जब भी आप सोचो ना कि हाँ मैं अपने, मेरे माँ बाप कोई पढ़े लिखे नहीं है, मैं पढ़ा लिखा हूँ, या दादा दादी, या भाई किताबी नॉलेज होगी तेरे पास, अच्छी बात है, तेरी अपनी फील्ड है, जो चीज़ माँ बाप कर सकते हैं या जो एक्सपीरियंस उनके पास है वो तुम्हारे पास नहीं, वो तुम उस स्टेज पे पहुँच के ही सीखोगे, ये याद रखिएगा। तो एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता है, ठीक है, पढ़ाई अपनी जगह है। सो शनि, सो ये है एक्सप्लोरेशन, ये है एक्सप्लॉयटेशन, एक ही चीज़ में एक्सपर्ट होने का काम शनि करवाता है। बट एनीवे, फिर कभी बात करेंगे, बात कहीं और चली जाएगी। कॉलर हमारे साथ लाइन पर है, उनको पूछना है, आ, लाइन टू पे मुझे लगता है, टू या थ्री, हाँ line two I think. Hello hello, हेलो, आवाज़ नहीं आ रही। लाइन थ्री की ओर बढ़ेंगे। आई थिंक उन्होंने अपने बेटे की डिटेल हमें दी है।
ਹੈਲੋ
हेलो,
ਹੈਲੋ ਹਜੇ ਵੇਟ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਆ?
हाँ ਨਹੀਂ ਭੈਣ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਹੋ ਟੀਵੀ ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦਾ ਵੋਲਿਊਮ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਪਲੀਜ਼।
ਹੈਲੋ
हाँ जी,
ਹੈਲੋ
हाँ हेलो बहन जी, आपको आवाज़ आ रही है?
ਹਾਂਜੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂਜੀ।
हाँ हाँ हाँ, टीवी, हाँ टीवी टीवी बंद कर दीजिए प्लीज़, पीछे टीवी बंद कर दीजिए।
ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੁੰਡੇ ਲਈ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ। ਟੀਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਲਿਆ।
और बहुत अच्छा काम आपने किया, बहुत ही वंडरफुल काम। डेट ऑफ बर्थ आपने ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਦੱਸੀ ਆ, ਉਹ ਹੈ 18 ਜਨਵਰੀ 1982, 1982।
ਇਹ 19 19 ਤਰੀਕ ਆ ਪਹਿਲਾ ਮਹੀਨਾ 82।
ਅੱਛਾ ਸੌਰੀ, 19 ਤਾਰੀਖ ਹੈ।
ਹਾਂਜੀ 19 ਤਰੀਕ ਆ।
ਓਕੇ, 19 ਜਨਵਰੀ 1982।
ਹਾਂਜੀ
ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮ
2 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਦਾ ਜਨਮ ਆ ਮੰਗਲਵਾਰ ਆ।
2 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਦਾ
ਜਲੰਧਰ ਹਾਂਜੀ ਜਲੰਧਰ ਜਨਮ ਹੋਇਆ।
ਔਰ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਜਲੰਧਰ।
ਹਾਂਜੀ।
ਸੌਰੀ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ date of birth, place of birth, time of birth ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਿਆ ਉਸ ਉਸ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰਿਪੀਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ?
ਉਹ ਹਾਂਜੀ 19
ਕਰ ਦਿਓ ਪਲੀਜ਼। ਹੂੰ ਹੂੰ
1 1982।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਓਕੇ। ਔਰ ਜਨਮ ਹੋਇਆ 2 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਦੇ
ਹਾਂਜੀ ਜਲੰਧਰ।
ਔਰ ਜਲੰਧਰ ਜਨਮ ਹੋਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਕਦੋਂ ਲੱਗੂਗਾ, ਟਰੈਵਲ ਕਦੋਂ ਹੋਊਗਾ?
ਯੂਕੇ ਯੂਕੇ ਕਦੋਂ ਆਊਗਾ? ਹਾਂਜੀ।
ਹਾਂ ਭੈਣ ਜੀ, ਯੂਕੇ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਕੁੰਡਲੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਦੇਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ।
ਹਾਂਜੀ। ਹਾਂਜੀ।
ਤੁਹਾਡੇ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜਾ ਲਗਨ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਤੁਲਾ ਲਗਨ,
ਹਾਂਜੀ।
ਔਰ ਤੁਲਾ ਲਗਨ ਵੀ ਆ, ਤੁਲਾ ਰਾਸ਼ੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣਦੀ। ਤੁਲਾ ਲਗਨ ਔਰ ਤੁਲਾ ਰਾਸ਼ੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੌਥੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਇਨਕਾ ਸ਼ਨੀ ਔਰ ਨਾਲ ਪਿਆ ਜੁਪੀਟਰ। ਤੋ ਇਸ ਕਾਰਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਆਲਰੇਡੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ।
ਹਾਂਜੀ।
ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ।
ਹਾਂ।
ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ ਸਥਿਤੀ ਵਾਇਰਸ ਤੋਂ ਉਤੋਂ ਸਾਰਾ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਆਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਆਪਣਾ ਪਲੇਸ ਆਫ ਬਰਥ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਔਰ ਦੂਜੇ ਥਾਂ, ਦੂਜੇ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਸੈਟਲ ਹੋਣਾ ਲਿਖਿਆ, ਤੋ ਉਸੀ ਉਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ। ਇਹਦੀ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਜਨਮ ਸਥਾਨ ਦੂਸਰੇ ਕੰਟਰੀ ਜਾ ਜਾਣਾ, ਸਿਰਫ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਟਰੈਵਲ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਹੌਲੀਡੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ।
ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ।
ਇਹਦੀ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਇਹ ਸੈਟਲ ਹੋਊਗਾ।
ਹਾਂਜੀ, ਸੈਟਲ ਹੋਊਗਾ। ਅੱਛਾ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੁੜ ਕੇ ਗਿਆ ਆ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਕੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲਈ।
ਇਹਨੇ ਬਾਹਰ ਅੱਛਾ, ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਕੇ ਵੀਜ਼ਾ ਲਾਉਣ ਲਈ ਇੰਡੀਆ ਗਿਆ।
ਇੰਡੀਆ ਗਿਆ ਆ।
ਓਕੇ।
ਅੱਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਵਹੁਟੀ ਇੱਥੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਇੱਥੇ ਆ।
ਅੱਛਾ, ਵਹੁਟੀ ਇੱਥੇ ਹੈ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਣਾ ਹੀ ਪਊਗਾ। ਨਹੀਂ
ਹਾਂਜੀ। ਹਾਂਜੀ।
ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੀ ਇਹਦੀ ਕੁਦੀ ਕੁੰਡਲੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੀ ਆ, ਇਹਨੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਪਊਗਾ, ਰਹੂਗਾ, ਸੈਟਲ ਕਰੂਗਾ।
ਹਾਂ। ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਲੱਗੂਗਾ?
ਜੀ।
ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਲੱਗੂਗਾ? ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਲੱਗੂਗਾ?
ਹਾਂ ਹਮ ਭੈਣ ਜੀ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਸਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੂਨ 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 ਦੇ ਕੋਲ, ਅਗਰ ਜੂਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਣ,
ਤਾਂ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਹੁਣ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰਹਿ ਗਿਆ।
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਅਬ ਹੁਣ ਜੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੂਜਾ ਸਮਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗਾ ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਸ਼ੁਰੂ, ਫਿਰ ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਪੀਰੀਅਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗਾ। ਤੋ ਅਗਰ ਜੂਨ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋਣ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨਵੰਬਰ 'ਚ ਹੋਊਗਾ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਊਗਾ, ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ।
ਹਾਂ।
ਲੇਕਿਨ ਆਪਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਪਿਕਚਰ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਆਣਾ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ।
ਹਾਂ।
ਉਹ ਮੈਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟਲੀ, ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਤਾ, ਉਹ ਉੱਤੇ ਉਹਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਹਨੇ ਬਾਹਰ ਆਣਾ ਪਊਗਾ, ਬਾਹਰ ਸੈਟਲ ਵੀ ਹੋਊਗਾ।
ਹਾਂ।
ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਉਹਦੀ ਨਾ ਕਰੋ।
ਅੱਛਾ, ਤੇ ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ?
ਇਹਦੀ ਇਹਦੀ ਕੁੰਡਲੀ ਜੀ ਜੀ।
ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦਾ?
ਨਾ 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 ਨਾ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀਕ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਵੀਕ ਜੁਲਾਈ ਦਾ ਜਾਊਗਾ, ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੰਮ। ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ 20 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਣੂਗਾ।
ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ।
20 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੀਰੀਅਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗਾ।
ਅੱਛਾ।
ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਔਰ ਗੱਲ ਆ, ਇਹਦੀ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 7th house ਦਾ ਲਾਰਡ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਆ, ਉਹ 12ਵੇਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ।
ਹਾਂ। ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ?
ਹਾਂ, ਉਸ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਬੜਾ ਚੰਗਾ। ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਉਹ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਤਵਾਂ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਭੈਣ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਵਾਈਫ ਜਾਂ ਹਸਬੈਂਡ ਜਾਂ ਪਾਰਟਨਰ ਨੂੰ ਵਿਖਾਉਂਦਾ,
ਹਾਂਜੀ। ਹਾਂ।
ਔਰ 12ਵਾਂ ਘਰ ਦੂਰੀ ਦਾ ਹੈ, ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਦਾ। ਤੋ ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਵਹੁਟੀ ਤੋਂ ਕੁਝ ਮਹੀਨੇ ਸੈਪਰੇਟ ਰਹਿਣਾ ਪਊਗਾ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਵੱਖਰੇ ਰਹੂਗੇ। ਤਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵਹੁਟੀ ਤੁਸੀਂ
ਮਹੀਨਾ ਕਿੱਥੇ ਰਿਹਾ, ਢਾਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨੂੰ ਗਏ ਨੂੰ।
ਅੱਛਾ, ਤੋ ਇਹਦੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੀ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਨੇ ਸੈਪਰੇਟ ਰਹਿਣਾ ਪਊਗਾ।
ਢਾਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ।
ਹਾਂ।
ਹੂੰ ਇਹ ਐਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ, ਹਾਂ ਐਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਹਫਤੇ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਲਈ ਗਿਆ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ।
ਸੈਪਰੇਟ ਢਾਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ ਇਹ ਜੂਨ ਚਾਰ
ਕੁਝ ਸਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਦਾਂ ਗੁਜ਼ਰੂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਚ ਇਹਨੂੰ, ਜਿੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਵਹੁਟੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣਾ ਪਊਗਾ। ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਲਿਖਿਆ ਲੰਬਾ, ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਸਮਾਂ ਦੇ ਲਈ।
ਰਹਿ ਪਿਆ। ਢਾਈ
ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ 2.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸੈਪਰੇਟ ਆ।
ਹਾਂ। ਉਹ ਇਹ ਗਈ ਆ, ਮਿਲਣ ਗਈ ਆ, ਪਰ ਢਾਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਗਏ ਨੂੰ।
ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ,
ਹਾਂ, ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਕੇ।
ਅੱਛਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਕਿਉਂਕਿ ਕੁੰਡਲੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਰਹਿਣਾ, ਵੱਖਰਾ ਰਹਿਣਾ ਪਊਗਾ, ਤੋ ਕੋ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ।
ਹਾਂ, ਇਹ ਠੀਕ ਹੋ।
ਹੂੰ
ਕੰਮ ਕਾਰ ਆਏ ਦਾ ਚੰਗਾ ਹੋ ਜਾਊ।
ਉਹ ਭੈਣ ਜੀ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿੱਥੇ ਸੈਟਲਮੈਂਟ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਛੇ ਸਮਾਚਾਰ ਦੇਣਾ। ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ, ਤਾਂ ਫਿਰ 20 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਊਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ।
ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਾਂਗੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਾਂਗੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਫੋਨ ਕਰਾਂਗੇ।
Thank you, Thank you so much ਭੈਣ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ।
Thank you. ਹੈਂ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸੀਆਂ। Thank you, thank you.
Thank you, thank you ਭੈਣ ਜੀ, you most welcome. ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹੀ ਦੱਸੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਕ ਰਹੀ ਸੀ।
ਹਾਂ,
ਹਾਂ, thank you ਭੈਣ ਜੀ,
thank you, thank you.
thank you, thank you. ਤੋ ਭੈਣ ਜੀ ਨੇ ਕਹਾ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸੀਆਂ, ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹੀ ਦੱਸਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਲਿਖੀ ਆ, ਤਾਂ ਸੋਹਣੀ ਲਿਖੀ ਤਾਂ ਸੋਹਣੀ ਦੱਸੀ ਕਈ ਵਾਰੀ।
ਲਿਖੀਆਂ ਤਾਂ ਦੱਸੀਆਂ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਚੱਲ ਸਮਝਾਉਣਾ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਆ।
ਹਾਂ ਭੈਣ ਜੀ, ਕਦੇ ਕਦੇ Thank you, thank you. ਕਦੇ ਕਦੇ ਭੈਣ ਜੀ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਮਾੜੀ ਗੱਲਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਮਾੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂ
ਆਪੇ ਦੱਸਣੀ ਤਾਂ ਪੈਣੀ ਆ, ਪਰ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ, ਉੱਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਸਮਝ ਆਈ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੇ ਆ ਜਿੱਦਾਂ।
ਉਹ thank you. ਮੈਂ ਭੈਣ ਜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਕੇ ਮੇਰੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੋ ਗਈ। ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ।
ਹਾਂ, ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਠੀਕ।
ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇੰਡੀਆ ਜਾਂਦਾ ਗੁਜਰਾਤ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ, ਮੇਰੀ ਮੰਮੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਲੰਡਨ ਗਿਆ ਸੀ ਜਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਤੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿੱਥੋਂ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲਈ?
ਹਾਂ ਹਾਂ।
ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲ ਲੈਂਦਾ ਇੱਥੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਨ ਹੈ।
ਅੱਛਾ
Thank you so much for calling ਭੈਣ ਜੀ,
ਅੱਛਾ।
Thank you, thank you. ये थे हमारे कॉलर जिन्होंने पूछा अपने बेटे के बारे में।
ਹਾਂ ਹਾਂ।
ਮੈਂ ਕੁੰਡਲੀ ਵੀ ਟੀਵੀ ਤੇ ਵਿਖਾਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਰੱਖ ਕੇ ਟੀਵੀ ਤੇ ਕੁੰਡਲੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ।
ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ।
thank you. ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਵੋਲਿਊਮ ਵੀ ਅਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। Thank you, thank you ਭੈਣ ਜੀ। ये थी हमारे कॉलर जिन्होंने पूछा। तो उसमें हुआ क्या कि मैं एक बार इंडिया जब यहाँ से छुट्टी पे गया तो किसी का फ़ोन आया, तो मैंने पंजाबी में बात की, तो अब सारी कन्वर्सेशन ही पंजाबी में हुई। मेरी मम्मी उधर बैठी थी। अब मैं इंडिया गुजरात से, हमारा पंजाबी से कोई लेन देन नहीं, पंजाबी अब दूर दूर तक हमारे गांव में भी कोई पंजाबी नहीं बोलता। आम, तो पंजाबी में बात, मेरी मम्मी कहती क्या तू बोल रहा था, ये किस भाषा में बात कर रहा था? मैंने कहा पंजाबी में। तो मेरी मम्मी मुझे कहती है तू लंदन रहता है या अमृतसर में, तेरी तू पूरी कन्वर्सेशन तूने पंजाबी में मैंने कर ली, मैनेज क्या करे। तो ये मैं तो वो ऊड़ा आड़ा ईड़ी सस्सा हा हा वो भी सीख रहा था, लेकिन फिर बीच में वो बंद हो गया। वरना मैं एक टीवी चैनल में काम करता था पहले, उसमें एक प्रेजेंटर आती थी, आ, दो प्रेजेंटर ऐसी थी, वो दोनों पंजाबी सिखाती थी टीवी पे। तो ऊड़ा आड़ा ईड़ी सस्सा हा हा, तो मैं अल्फ़ाबेट तब सीख गया था, ये 2005 की बात कर रहे हैं। फिर प्रैक्टिस नहीं की ज़्यादा, वरना तो लिख भी लेता मैं, पंजाबी लिख पढ़ भी लेता। बट एनीवे, फ़िलहाल बढ़ रहे हैं छोटे से ब्रेक की ओर, मिलते ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. Break से पहले हमारी बात हो रही थी कॉलर के साथ, और हम बता रहे थे पंजाबी के बारे में। तो हम वो टीवी चैनल में हम काम करते थे 2004 एंड 2005 में हम वहाँ काम करते थे। पहला टीवी चैनल था मेरा, पहला शो उसी टीवी चैनल पे हुआ। अब वो चैनल नहीं है, नाम नहीं ले सकता, बट कुछ लोगों को पता है। तो वहाँ से हमने शुरू किया था टीवी। तो उधर आ, क्योंकि मेरा अपना टीवी शो जैसे यहाँ पर वीनस में है तो था, लेकिन साथ ही मैं प्रोग्राम प्रोड्यूस भी करता था दूसरे, उनके एक से ज़्यादा चैनल थे तो वहाँ प्रोड्यूस भी करता था प्रोग्राम। तो, तो उसमें उनका जो पंजाबी चैनल था ना, वहाँ पर आ, आ, दो आ, दो लेडीज़ थी जो सिखाती थी आ, बोर्ड पे आ, पंजाबी। आ, एक एक बहन जी थी, उनका नाम था प्रभजोत जी, मुझे अभी भी याद आ रहा है। और एक और थी उनका जो जो दोनों सिखाती थी टीवी पे। आ, आ, और बात ये थी कि दोनों यहीं पैदा हुई थी, लेकिन फिर भी वो लैंग्वेज अच्छी बात है, अपनी लैंग्वेज से जुड़ना। तो यहाँ पैदा होने के बाद भी प्रभजोत जी मुझे लगता है, हाँ, वो वो सेवेंटीज़ में कहीं पैदा हुई थी, और जो दूसरी लेडी थी वो 88 में पैदा हुई थी। दोनों सिखाती थी आ, यही लैंग्वेज। और अच्छी बात है, अब यहाँ पैदा होने के बाद भी अगर आप इंग्लिश तो सीखते ही है, लेकिन अच्छी बात है कि अगर आप अपनी लैंग्वेज जानते हैं, चाहे कोई भी हो, उससे आपकी लैंग्वेज, आपका कल्चर ज़िंदा रहता है। फिर चाहे आप पंजाबी, गुरमुखी जानते हो, उर्दू हो, गुजराती हो, आ, अपनी लैंग्वेज को, अपने कल्चर को ज़िंदा रखना, आगे पहुंचाना अच्छी बात है, ताकि भविष्य के जो फ्यूचर जनरेशन है उनको पता रहे उनके रूट्स क्या है, वो कहाँ से आए हैं। वरना अगर हमने ये नहीं किया तो एक दिन ये भाषाएं जो हमारी, किसी भाषा से नफरत थोड़ी, इंग्लिश बहुत अच्छी लैंग्वेज है, उसके अपने मज़े हैं, उसके अपनी चीज़ें इंग्लिश के अंदर, इंग्लिश लिटरेचर का अपना एक वज़न है। लेकिन साथ ही जिस जहाँ से हम आते हैं वहाँ से अपनी भाषा आगे बच्चों को फॉरवर्ड करना ताकि उनको अपने रूट्स याद रहे, आ, उनको पता रहे, ये अच्छी बात है। लेकिन इस चक्कर में फिर बच्चों पे थोपना भी नहीं चाहिए कि बस बेटा पढ़ना ही पड़ेगा तुझे, गुजराती તારે શીખવી જ પડશે, નહીતર તારું આવ્યું બી નહીં, એવું પાછું ન કરાય। तो अगर वो बच्चा सीखना चाहता है तो ज़रूर सिखाइए, फिर चाहे गुरमुखी हो, चाहे गुजराती हो, चाहे हिंदी, चाहे उर्दू, कोई भी कोई भी लैंग्वेज, तो अच्छी बात है लैंग्वेज सिखाना आगे और सीखना। तो हाँ, तो मेरा वो रह गया उड़ा आड़ा ईड़ी ससा हा हा नाना, फिर मैं भूल गया, वरना सारा अल्फ़ाबेट ऑलमोस्ट याद हो चुका था और कौन सा अल्फ़ाबेट कैसा। लेकिन अगर आप कोई भी चीज़ जानते हो और उसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे तो एक टाइम पे आप भूल जाओगे। तो इसी तरह मेरे साथ हुआ, वरना ज़रूर इस वक्त पंजाबी लिख पढ़ भी मैं लेता, but anyway it's never too late, कभी भी तो सीखी जा सकती है कोई, एज पर एज आपको इंटरेस्ट हो। एनीवे, तो बहन जी आई थी, उन्होंने पूछा था अपने बेटे के बारे में। इनका प्रश्न था बेटे का वीज़ा कदों लगूंगा, ये इनका सवाल था। अब उनके बेटे की कुंडली आप देखिए, अगेन तुला लग्न, इससे पहले भी तुला लग्न की कुंडली थी, ये भी तुला लग्न की ही कुंडली है। तो फ़र्क ये है दोनों कुंडली में, जो इससे पहले बहन जी आई थी उनके और इनकी कुंडली में, उस कुंडली में सूर्य, बुध और शुक्र तीनों दसवें घर में थे, इस कुंडली में तीनों इधर है। तो बुध, सूर्य और शुक्र वीनस, ये तीनों ए, ए, इस घर में है। एंड इनका शनि बारहवा है मंगल के साथ। साथ ही इसी कुंडली में पहले घर में चंद्रमा के साथ है जुपिटर और आ, राहु केतु नौ और तीन, ये इनकी जन्म कुंडली है। फॉरेन सेटलमेंट के लिए कौन सा घर देखा जाता है नॉर्मली, कौन सा घर सबसे इंपॉर्टेंट है? तो फॉरेन सेटलमेंट के लिए आपको देखना होता है नाइन्थ हाउस, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, up to an extent twelfth house भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एट्थ हाउस भी इंपॉर्टेंट है। ये खास घर है फॉरेन सेटलमेंट के लिए। फिर उसमें राशि का नेचर देखना है। राशि तीन नेचर में डिवाइड की जा जाती है, फिक्स्ड, ड्यूअल, मूविंग। ओके, तो एक तो फिक्स्ड राशि है जिसको हम कहते हैं हिंदी, संस्कृत, गुजराती में इसके लिए जो वर्ड है वो है स्थिर राशि, फिक्स्ड राशि, स्थिर उसका नेचर है। दूसरा है ड्यूअल, जिसको हम कहते हैं द्विस्वभाव, मतलब कभी वो घूमती है, कभी फिक्स्ड है, कभी घूमती है, कभी फिक्स्ड है, तो ये वो है। और तीसरा नेचर है चर राशि। तो चर राशि मत, चर मतलब घूमना, तो चर फरे ते चरे, चरे ते फरे, सॉरी गुजराती में कहावत है, तो चरे मतलब घूमता है, वो फरे ते चरे एक्चुअली, बट एनीवे चर जो शब्द है यहाँ पर ये मतलब घूमना, तो चर राशि। तो जितनी सेंटरिक राशि है ना, one four seven and ten, ये चर राशियाँ हैं, ये मूविंग साइन मानी जाती है। यहाँ पर नौ में से पाँच प्लानेट चर राशि के हैं। तो ये देखिए आप, तो ये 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 नेचर है उसका, वो बहुत इंपॉर्टेंट है देखना। अदर देन that योग कारक शनि बारहवा है, राहु नौवा, ये सारा कुछ देखते हुए कहीं ना कहीं बाहर सेटलमेंट तो लग रहा है, लेकिन ये वीनस जो है ना उल्टा है, वक्री है। इसके कारण होगा क्या कि इनको जन्म स्थान छोड़ना पड़े, बाहर जाना पड़े, बाहर रहना पड़े, फिर जन्म स्थान वापस जाना पड़े, फिर वापस बाहर निकलना पड़े। तो इन्होंने बताया कि पहले यहीं रहते थे, फिर अब इंडिया गए हैं शादी करके वीज़ा लगाने के लिए, अभी वहीं हैं और अब वापस आना चाहते हैं। तो ऐसा लिखा है कि बाहर जाएंगे, रहेंगे, फिर बाहर भारत जाएंगे वापस जन्म स्थान पर, फिर वापस बाहर निकलना पड़े। तो इस तरह की कोई स्थिति इनकी कुंडली में लिखी है। आ, अच्छी बात है, आ, बाहर सेटलमेंट हो जाएगा, संघर्ष काफ़ी कुछ होगा, लेकिन उसके बाद बाहर सेटलमेंट लग रहा है। और वीनस अभी उल्टा है। वीनस जब ये पैदा हुए तब उल्टा था, अभी थोड़े दिन पहले भी वीनस उल्टा था। तो याद रखिएगा कि जब भी एक प्लानेट उल्टा चल रहा हो ना, तब आप उसको आ, आ, आसमान में नेकेड आई से देख सकते हैं। जैसे बहुत अभी तक वीनस वीनस तो नॉर्मली सीधा हो तो भी नज़र अक्सर आ जाएगा, लेकिन उल्टा हो तो ज़्यादा ब्राइट होता है। आज अगर आप देखोगे ना शाम को, अगर अभी तो बादल बहुत है, अगर क्लियर स्काई हो इस समय के अंदर, तो आपको जुपिटर, सैटर्न, मर्क्यूरी, ये सब जो है ना, ये आपको मर्क्यूरी वैसे भी नज़र आ जाएगा अक्सर, मर्क्यूरी और वीनस, वीनस तो खास बहुत ब्राइट होता है वीनस। लेकिन इस वक्त तो आप ऐसे प्लानट भी देख सकते हो जो जल्दी नहीं दिखाई देते, जिनमें से है जुपिटर और सैटर्न। इस वक्त दोनों उल्टे हैं और इसके कारण आप दोनों को देख पाओगे। अगर आप एक्चुअली देख, कुंडली में तो देखते रहते हैं, आपको अगर एक्चुअली देखना है ना कि कौन है जुपिटर और सैटर्न, जो मेरे सभी ज्योतिषी जिसको ब्लेम करते हैं, शनि ऐसा वैसा, उस शनि के अगर देखने हैं, दर्शन करने हैं तो आप अभी देख सकते हैं नेकेड आई से। खाली आपको आना चाहिए लोकेट करना कि किधर है, अगर आप कर सके तो बहुत इजीली आप देख सकते हो इस वक्त। तो ये बात है। बट एनीवे, ये इनकी जन्म कुंडली है। तो बहन जी पूछ रही थी शादी, वैसे सेवेंथ लॉर्ड, इनका सवाल अच्छा था। जब मैंने उनको बताया कि सातवें घर का मालिक बारहवें हैं, तो उन्होंने पूछा कि इसका मतलब क्या होता है। सो अच्छी बात है। सेवेंथ हाउस शादी का है, उसका मालिक बारह, बारहवां घर दूर का घर है बेसिकली, सेपरेशन, अलग होने का, दूर जाने का, ये घर बारहवा है। तो सेवेंथ हाउस का मालिक बारहवा जब जाएगा ना तो सेवेंथ हाउस से जुदा देगा, मतलब बीवी से अलग रहना पड़ेगा कुछ वजह, कितना रहना पड़े कितना नहीं, फिर कुंडली के डिविजनल चार्ट, इंटरनल चार्ट दिखाएंगे, फिर बीवी की कुंडली में क्या लिखा है, काफ़ी कुछ देखना पड़ता है। लेकिन इसमें लिखा है कि ऐसा नहीं कि हफ्ते दूर रहे, वो तो सब रहते, आ, सालों जुदा रहना पड़ सकता है, कुंडली में ऐसा लिखा है। सो ये भी मेंटली प्रिपेयर रहना होगा इनको। आ, ये लग्न से बारहवा घर है, चंद्र से भी है लग्न। नॉर्मली जब लग्न से घर बारहवा जाए ना ये, तो हालात ऐसे बन जाते हैं ना कि आप दोनों को जुदा होना पड़ता है। ना उसको जुदा होना है ना आपको जुदा होना है, हालात ऐसे बन गए कि आपको जुदा होना पड़ेगा। अगर सातवें घर का मालिक अपने से बारहवा हो तो आपका पार्टनर आपसे वो कहेगा मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, उसकी चॉइस होगी। और चंद्रमा से बारहवा हो तो ये आपकी चॉइस हो सकती है कि आप कहोगे यार नहीं मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, मुझे अलग रहना है। तो इसमें तीन चीज़ हो सकती है। दो पार्टनर हस्बैंड वाइफ जब जुदा होते हैं उसके कारण या तो हस्बैंड ने चुना जुदाई, या वाइफ ने चुनी जुदाई, या दोनों में से किसी ने जुदाई नहीं चुनी, वो चाहते हैं साथ ही रहे, लेकिन हालात ऐसे बन गए कि जुदा होना पड़ा। सो, ये कंडीशंस डिफरेंट है, ठीक है। सो, ये हालात है। लग्न से आसपास, लग्न से चीज़ जो आप देखते हैं वो आपके आसपास की चीज़ें, जो आपकी मटेरियल चीज़ें हैं, टेंजिबल आइटम्स है, टेंजिबल चीज़ें, वो सारा कुछ वहाँ से नज़र आता है लग्न से। तो ये दिखाता है हालात ही ऐसे बन जाएंगे कि हस्बैंड वाइफ को जुदा होना पड़ेगा, जो भी वजह बने। एनीवे, प्रोग्राम आज यहीं ख़त्म होता है। जिन्होंने फ़ोन किया शुक्रिया, जिनकी कॉल नहीं ले पाए माफ़ी चाहते हुए प्रोग्राम को ख़त्म करना होगा। आ, ये बात याद रहे कि ये ह्यूमन कैलकुलेशन है, इससे बढ़कर कुछ नहीं। ये कोई खुदाई इल्म नहीं है, इलाही इल्म नहीं है, डिवाइन स्पिरिचुअल नॉलेज नहीं है, गॉडली नॉलेज नहीं है। मैं कुछ जादू कर दूं और आपका सब कुछ ठीक कर दूं, ऐसा मैं आपके लिए नहीं कर सकता, ऐसा मैं अपने लिए भी नहीं कर सकता। ऐसी कोई जादुई स्किल मेरे पास नहीं है। वो होप करता हूँ कभी आ जाए तो बहुत अच्छी बात होगी, फिर मैं भी स्पाइडरमैन की तरह घर से स्टूडियो, स्टूडियो से घर, ऐसे जाला निकाल कर गाड़ी ड्राइव करनी, पार्किंग ढूंढनी, कौन ऐसे चक्करों में पड़े। स्पाइडरमैन की तरह मैं भी कूद के इधर से उधर, उधर से उधर जाना चाहता हूँ, लेकिन ऐसी कोई जादुई शक्ति मेरे पास है नहीं। ज्योतिषी कैलकुलेशन करता है, ज्योतिषी अंतर्यामी नहीं होता। ज्योतिषी की ज़िंदगी में भी ऐसी चीज़ें हो जाती है जो उसने कभी सोची या कैलकुलेट नहीं की थी। ये देखने का साइंस है, भविष्य में, फ्यूचर में देखने के का एक, एक, एक उसकी भविष्य की क्या कहते हैं उसकी एक झांकी जो है, एक, एक पिक्चर, एक छोटा सीन फ्यूचर का देखने का एक विंडो है, एक तरीका है। आप अपने विंडो से जब बाहर जागते हैं तो आप देख सकते हैं, लेकिन एक लिमिट होती है आपकी कि आप उतनी ही जगह देख सकते हैं। विंडो, आप अपने विंडो से बाहर निकलोगे तो क्या आपको पूरी दुनिया दिखाई देगी या हर चीज़ दुनिया की दिखाई देगी? नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो ज्योतिषी भी जब आपकी कुंडली को देखता है तो उसके पास एक विंडो है, उस विंडो के अंदर उसको जो जो चीज़ें दिखाई देती है थोड़ी बहुत वो देखने की कोशिश करता है। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि ज्योतिष को हर चीज़ नज़र आती है तो ऐसा नहीं है। ज्योतिषी की भी अपनी पूरी लाइफ मैप्ड नहीं होती, ये याद रखिएगा। ज्योतिषी भी अक्सर दे मीट सरप्राइजेस, सो ये बात है। बट कैलकुलेशन है। क्या डॉक्टर कभी बीमार नहीं पड़ता? पड़ता है। तो <laughs> क्या डॉक्टर तो बीमार नहीं पड़ेगा? ऑफकोर्स पड़ सकता है। क्या मैकेनिक की कभी गाड़ी ख़राब नहीं होती? क्या हजाम के कभी बाल नहीं बढ़ते हैं? क्या जो मैं आईब्रो करती है लड़की उसके आईब्रो नहीं बढ़ते होंगे? बढ़ते होंगे। इसी तरह क्या ज्योतिषी गलती कर सकता है? कर सकता है। क्या ज्योतिषी की ज़िंदगी में ऐसा हो सकता है कि जो उसको पता ही नहीं था? हो सकता है। तो ये याद रहे। हाँ, आपकी कैलकुलेशन मैंने कोई कही और गलती होगी तो मेरी जिम्मेदारी, I am to be blamed, human error मेरी गलती है। कोई बात आपने मैंने कह दी बिल्कुल एक्यूरेट है और सही आ गई तो उसका क्रेडिट जाता है उनको जिन्होंने मुझे सिखाया, जिन्होंने इस पर किताबें लिखी, रिसर्च किया, सॉफ्टवेयर बनाया। हमारे गांव में ब्राह्मण हैं जिन्होंने मुझे सिखाया और उसके बाद हमारे और भी टीचर बने, लेकिन वो मेन है जिनसे हम सीखे। फिर आप लोगों ने आ, बहुत हेल्प की। अगर आप कुंडलियाँ ना पूछते तो मैं कभी कोई चीज़ समझ नहीं पाता। जिन्होंने सॉफ्टवेयर बनाया इनका बड़ा शुक्रिया है। भाई साहब अमेरिका में रहते हैं, खुद बड़े ज्योतिषी हैं, लेकिन वो ज्योतिष की चर्चा जो है एकदम खुलेआम करते हैं, पर्सनल कंसल्टेशन नहीं देते किसी को, लेकिन वो अमेजिंग है उनकी ज्योतिष की स्टडी। भाई साहब की यूएस में रहते हैं, इंडिया से है वैसे। तो उन्होंने ये सॉफ्टवेयर बनाया, सबको बांट दिया फ्री। तो ये बातें हैं, अमेजिंग सॉफ्टवेयर है ये जो उन्होंने बनाया। तो उन सब का योगदान है इसमें, ये याद रहे। गलती हो तो मैं मेरी जिम्मेदारी, याद रहे। जिनको ऑफ एयर बात करना चाहते हैं, जिनको ऑफ एयर बात करनी है टीवी प्रोग्राम के बाद, वो लोग दूसरा नंबर आपकी स्क्रीन पर जो आ रहा है zero two zero three four double eight double seven double eight, उस नंबर के ऊपर तीन बजे से पहले फ़ोन कर सकते हैं अगर कुंडली पढ़वाना चाहते हैं तो। लेकिन अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि उस नंबर पे फ़ोन करेंगे और आपका सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। मैं आपका सब कुछ तो क्या, मैं आपका कुछ ठीक नहीं कर सकता। ये ना हो कि दो चार चीज़ बिगड़ जाए कहीं, ये शायद हो सकता है, लेकिन मैं आपका कुछ ठीक कर दूँ ना, मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है। तो याद रहे, कुंडली पढ़वाने के लिए zero two zero three four double eight double seven double eight number खुला रहेगा। तीन बजे से पहले आपको उस नंबर पे कॉल करना पड़ेगा अगर आप ऑफ एयर बात करना चाहते हैं तो। मुलाकात मेरी आपसे होगी अगले सोमवार के दिन दोपहर को बारह बजे लाइव Venus TV पर। मुझे आज केस स्टडी करना था, लेकिन अगेन नेक्स्ट वीक करेंगे। मिलते हैं मंडे।